हेलो फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel BSA tricky classes पे। आज हम लोग एसएससी और रेलवे के एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाने वाले साइंस के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को देखेंगे और साथ ही साथ उनसे जुड़े संभावित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो एसएससी और रेलवे के एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो उम्मीद करेंगे आप क्लास को फुल सपोर्ट करेंगे और साथ ही साथ आपसे जो भी सवाल पूछे जाएंगे आप उन सवालों के आंसर कमेंट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला सवाल। Which of the following is called as fire of forest. आपसे पूछ रहा है इनमें से किसे फायर ऑफ फॉरेस्ट के नाम से जाना जाता है, यानी किसे फायर ऑफ फॉरेस्ट यानी जंगल की आग कहा जाता है। तो कमेंट करेंगे इनमें से किसे जंगल की आग कहा जाता है। और जो भी बच्चे क्लास में लाइव हैं उनसे आग्रह करेंगे आप क्लास को एक बार अच्छे से शेयर कर दीजिए ताकि कम से कम 500 बच्चे लाइव आ सकें। तो जंगल की आग किसे कहा जाता है, याद रखेंगे ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। याद रखेंगे ब्यूटिया मोनोस्पर्मा को जंगल की आग के नाम से जाना जाता है। समझ में आया? तो जंगल की आग किसे कहा जाता है, तो ब्यूटिया मोनोस्पर्मा को जंगल की आग कहा जाता है। याद रखेंगे जंगल की आग के नाम से जाना जाता है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा को। अगला सवाल है the stem of ginger which grows in the soil and collects food is called. मतलब अदरक का तना जो कि मिट्टी में उगता है और खाद स्टोर करता है उसे क्या कहते हैं। The stem of ginger, ginger का तना, which grows in the soil जो मिट्टी में बढ़ता है और भोजन को जमा करता है उसे क्या कहते हैं। कुल मिला के पूछ रहा अदरक किसका एग्जाम्पल है, ठीक है। तो कल ही हम लोग पढ़े थे कि अगर कॉर्न का कॉर्म का बोलेगा, कॉर्म यानी धनकंद, धनकंद का एग्जाम्पल अगर आपसे पूछता है तो बंडा और केसर, आप जानते हैं केसर और बंडा। कॉर्म का एग्जाम्पल बोलेगा तो केसर, बंडा, धनकंद बोला जाता है इसको, ठीक है, धनकंद या कॉर्म, कॉर्म या धनकंद का एग्जाम्पल बोलेगा तो केसर और बंडा, ठीक है। और अदरक क्या है, तो याद रखिएगा कि अदरक का तना जो मिट्टी में उगता है और खाद संग्रह करता है उसे क्या कहा जाता है, राइजोम कहा जाता है। हिंदी में अगर बोला जाए तो राइजोम को प्रकंद कहा जाता है। क्या कहा जाता है, प्रकंद कहा जाता है। याद रखिएगा प्रकंद कहा जाता है। और इसका एग्जाम्पल क्या होगा राइजोम प्रकंद का, एक तो अदरक हो गया, एक तो अदरक हो गया और दूसरा क्या होगा, हल्दी। तो अदरक और हल्दी, ठीक है, याद रखिएगा अदरक और हल्दी जो है राइजोम प्रकंद का एग्जाम्पल है, तो पूछ सकता है। तो अदरक और हल्दी राइजोम प्रकंद का एग्जाम्पल होता है। और कॉर्म या धनकंद का एग्जाम्पल क्या है, केसर बंडा। समझ में आया। इसके अलावा आपसे प्याज के बारे में भी पूछता है, ठीक है, तो कमेंट कीजिएगा प्याज किसका एग्जाम्पल है, तो याद रखिएगा बल्ब। ठीक है, बल्ब का एग्जाम्पल होता है प्याज। बल्ब मतलब क्या, शल्ककंद। ठीक है, तो हिंदी में लिख सकता है बल्ब को, शल्ककंद का एग्जाम्पल कौन है, तो याद रखिएगा बल्ब लिखा रहे या शल्ककंद लिखा रहे, तो बल्ब या शल्ककंद का एग्जाम्पल क्या होगा, प्याज होगा, याद रखिएगा। और आलू का पूछेगा तो आलू को कंद कहा जाता है, कंद मतलब ट्यूबर। ठीक है, तो इंग्लिश में ही याद रखिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो कंद यानी ट्यूबर, ट्यूबर का एग्जाम्पल क्या है, आलू। तो आलू का खाने वाला भाग कौन सा होता है, ट्यूबर होता है, क्योंकि ये मॉडिफाइड स्टेम होता है। ठीक है, समझ में आया। तो याद रखिएगा कंद ट्यूबर, आलू का खाने वाला भाग क्या है, यानी आलू किसका एग्जाम्पल होगा, कंद ट्यूबर का एग्जाम्पल होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। और आप जड़ के बारे में जानते हैं कि गाजर, शलजम, चुकंदर, मूली, ये सब जड़ का ज, मतलब जड़ का एक भाग है जिसको हम लोग खाते हैं, यानी जड़ के रूप में हम लोग खाते हैं। कौन कौन सा, तो गाजर, शलजम, चुकंदर, मूली। ठीक है, और जड़ का भी अलग अलग प्रकार होता है इसमें, जैसे गाजर में अलग टाइप का जड़ होगा, मूली में अलग टाइप का जड़ होता है। ठीक है, अगला सवाल, which of the following is responsible for the red colour of tomato. आपसे पूछ रहा है टमाटर में लाल रंग के लिए कौन सा उत्तरदायी होता है, यानी टमाटर में लाल रंग किसके कारण होता है, ऐसा आपसे पूछ रहा है। तो कमेंट कीजिएगा टमाटर में लाल रंग किसके कारण होता है। गाजर में कोनिकल जड़ होता है, गाजर में कोनिकल जड़ होता है। ठीक है, और शलजम और चुकंदर में नेपीफॉर्म यानी कुंभी रूपी जड़ होता है। और मूली में क्या होता है, तुर्की रूपी यानी बोल सकते हैं फुसी फॉर्म कहा जाता है उसको। ठीक है, तो मूली में याद रखना है कि फुसी फॉर्म जड़ होता है। इंग्लिश में ही याद रखना है कि मूली में फुसी फॉर्म जड़ होता है, शलजम और चुकंदर में आपका नेपी फॉर्म जड़ हो, जड़ होता है, गाजर में कोनिकल जड़ होता है। लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जनरली ये नहीं पूछता है, जनरली पूछता है कि किसका एग्जाम्पल है, गाजर क्या है, जड़ है कि तना है, तो याद रखिए जड़ है। गाजर, शलजम, चुकंदर, मूली, ठीक है, ये सब क्या है, जड़ है। तो इसका आंसर क्या होगा, बहुत आसान सवाल है, तो आप सभी जानते हैं कि आंसर क्या होगा इसका, बहुत सही, लाइकोपीन। याद रखेंगे टमाटर का लाल रंग जो होता है वो लाइकोपीन के कारण होता है। तो टमाटर में लाल रंग लाइकोपीन के कारण होता है, याद रखेंगे टमाटर में लाल रंग लाइकोपीन के कारण होता है, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ से कुछ सवाल पूछता है तो उसको हम लोग देखते हैं। प्याज का लाल होना, कमेंट कीजिएगा प्याज का लाल रंग, ठीक है, प्याज का लाल रंग किसके कारण होता है, कमेंट कीजिएगा प्याज का लाल रंग किसके कारण होता है। ठीक है, प्याज का लाल रंग किसके कारण होता है, और लहसुन में गंध क्यों होता है, ठीक है, लहसुन में गंध किसके कारण होता है, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट सवाल है। प्याज का लाल रंग याद रखना है एंथ्रोसाइन के कारण होता है, प्याज का लाल रंग एंथ्रोसाइन के कारण होता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। प्याज का लाल रंग किसके कारण होता है, तो प्याज का लाल रंग एंथ्रोसाइन के कारण होता है। लहसुन में गंध क्यों होता है, एलाइसिन के कारण होता है। याद रखिएगा लहसुन में गंध क्यों होता है, एलाइसिन के कारण लहसुन में गंध होता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा एलाइसिन के कारण लहसुन में गंध होता है, एलाइसिन के कारण। प्याज का लाल होना एंथ्रोसाइन के कारण। समझ में आया? तो प्याज लाल होता है एंथ्रोसाइन के कारण और लहसुन में गंध होता है एलाइसिन के कारण। ठीक है, इसके अलावा मूली में आप जानते हैं कि थोड़ा सा तीखापन होता है, तो मूली में जो तीखापन होता है वो क्यों होता है? तो आइसोसाइनेट के कारण, ये भी याद रखिएगा, मूली में तीखापन क्यों होता है? आइसोसाइनेट के कारण, ठीक है। और मिर्च में चरपराहट होता है, ठीक है, क्यों होता है पूछता है, मिर्च में चरपराहट क्यों होता है, किसके कारण होता है? तो कमेंट कीजिएगा, मिर्च में चरपराहट क्यों होता है, खीरे में करवा करवाहट क्यों होता है, ठीक है, खीरे में करवाहट क्यों होता है, ये सब सवाल एग्जाम में पूछ लेता है, तो इसको याद रखिएगा तो अच्छा रहेगा। खीरे में करवाहट क्यों होता है? तो मिर्च में चरपराहट कैप्सेसिन के कारण, आप जानते होंगे मिर्च में चरपराहट क्यों होता है, कैप्सेसिन के कारण, है ना। तो याद रखिएगा कैप्सेसिन के कारण मिर्च में चरपराहट होता है, कैप्सेसिन के कारण, ठीक है। और खीरे में कर, करवाहट अगर आपसे पूछेगा तो याद रखिएगा खीरे में करकरा करकराहट, खीरे में करवाहट जो होता है कुकर विटेसिन के कारण होता है, ठीक है, कुकर विटेसिन के कारण होता है, याद रखेंगे कुकर विटेसिन के कारण खीरे में करवाहट होता है। समझ में आ रहा है? मिर्च में चरपराहट कैप्सेसिन के कारण होता है, खीरे में करवाहट कुकुर कुकर विटेसिन के कारण होता है, ठीक है, कुकर विटेसिन के कारण खीरे में करवाहट होता है, ठीक है। इसके अलावा आपसे करेले में करवाहट, करेले इस इसका अलग है, ठीक है, इसमें अलग आंसर होगा। करेले में करवाहट अलग है, खीरे में करवाहट अलग है, क्योंकि करेला में ज़्यादा करवाहट होता है, आप जानते हैं, है ना। तो करेले में करवाहट किसके कारण होता है? तो याद रखिएगा ट्राई ट्राइटरपाइन, ट्राइटरपाइन के कारण करेले में करवाहट होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ट्राइटरपाइन के कारण करेले में करवाहट होता है, समझ में आ रहा है? करेले में करवाहट ट्राइटरपाइन के कारण होता है, लिख लीजिएगा इसको। गाजर में लाल रंग, तो गाजर में लाल रंग क्यों होता है? तो गाजर में लाल रंग याद रखना है एंथ्रोसाइनिन के कारण। गाजर में लाल रंग यानी गाजर का लाल रंग एंथ्रोसाइनिन के कारण, ठीक है, एंथ्रोसाइनिन के कारण गाजर में लाल रंग होता है। तो ये आप याद रखिएगा, गाजर का लाल रंग एंथ्रोसाइनिन के कारण होता है, ठीक है। इसके अलावा हल्दी में पीला रंग, हल्दी का पीला रंग तो किसके कारण होता है? कमेंट कीजिएगा, हल्दी में पीला रंग क्यों होता है, हल्दी में पीला रंग क्यों होता है? तो कुरकुमीन के कारण, याद रखेंगे हल्दी में पीला रंग किसके कारण होता है? कुरकुमीन के कारण, ठीक है, हल्दी में पीला रंग कुरकुमीन के कारण होता है। टमाटर का लाल रंग लाइकोपीन के कारण होता है, ठीक है। इसके अलावा पूछ सकता है आंवला में कसेलापन होता है, आप जानते हैं आंवला में कसेलापन होता है, ठीक है, तो क्यों होता है पूछता है ये सब सवाल एग्जाम में, आंवला में कसेलापन क्यों होता है? तो याद रखिएगा आंवला में जो कसेलापन होता है वो टेनिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? तो आंवला में कसेलापन टेनिन के कारण होता है, याद रखिएगा आंवला में कसेलापन टेनिन के कारण होता है। प्याज में गंध बोलेगा, प्याज में गंध क्यों होता है? क्योंकि प्याज में सल्फर का यौगिक होता है, तो कौन सा यौगिक होता है ये पूछता है। प्याज में गंध बोलेगा, प्याज में गंध सल्फर के किस यौगिक के कारण होता है? तो याद रखिएगा एलाइल के कारण, ठीक है। तो प्याज में गंध जो होता है वो सल्फर के यौगिक एलाइल के कारण होता है, ठीक है, समझ में आया। तो प्याज में गंध एलाइल के कारण होता है। प्याज में पीला रंग फिर पूछ देगा तो फिर इसका आंसर अलग होगा, ठीक है, क्वेरसिटीन के कारण। प्याज में प्याज का लाल रंग एंथ्रोसाइन के कारण, प्याज का पीला रंग क्वेरसिटीन के कारण, प्याज में गंध एलाइल के कारण, ठीक है। जिस हिसाब से आपसे क्वेश्चन पूछेगा उस हिसाब से आंसर देना है। पीला रंग पूछेगा तो क्वेरसिटीन, लाल पूछेगा तो एंथ्रोसाइन, गंध पूछेगा तो एलाइल। समझ में आया? ये चीज़ याद रखिएगा, इसलिए सारा आपको लिख दिए कि आप देख लीजिएगा, अगर दिक्कत होगा तो पीछे भी आप देख के लिख सकते हैं, अच्छे से आप लिख सकते हैं ना। अगला सवाल, cork is found from which among the following trees. Cork निम्नलिखित में से किस पेड़ से प्राप्त होता है? तो कमेंट करेंगे कॉर्क किस पेड़ से प्राप्त होता है, कमेंट कीजिएगा कॉर्क किस पेड़ से प्राप्त होता है। ऐसे सिर्फ बोलने से क्या होगा, बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होगा लिखने में, है ना। तो लिख देते हैं तो थोड़ा सा आप पीछे जाके भी देख लीजिएगा, लिख लीजिएगा अच्छे से। तो कॉर्क किस पेड़ से प्राप्त होता है ऐसा पूछ रहा है, तो आंसर क्या होगा, याद रखना ऑप्शन नंबर सी। कॉर्क जो है वो क्वेकस नामक क्वेकस नामक पेड़ से प्राप्त होता है। याद रखेंगे कॉर्क जो है वो क्वेकस नामक पेड़ से प्राप्त होता है। तो कॉर्क बोलेगा किस पेड़ से प्राप्त होता है, तो क्वेकस नामक पेड़ से कॉर्क प्राप्त होता है, ये आप याद रखिएगा। अब यहाँ से सवाल बहुत पूछता है, जैसे ध्यान दीजिएगा क्या क्या पूछ सकता है। तंबाकू, ठीक है, आपसे पूछेगा कि निकोटीन औषधि जो है वो किस पेड़ से मिलता है, तो तंबाकू, तंबाकू में जानते हैं आप लोग निकोटीन होता है। ये सवाल बहुत पूछता है, ध्यान से देखिएगा। तंबाकू सबको पता है, लेकिन अभी जो इसमें बताएंगे इसमें कुछ कुछ क्वेश्चन जो होगा वो बहुत अच्छा सवाल रहता है और पूछता है एग्जाम में, ठीक है। तो तंबाकू में निकोटीन होता है, तो ये तो आप आंसर कर देंगे, तंबाकू में निकोटीन होता है। आपसे पूछेगा सिनकोना की छाल, कुनैन दवा आप जानते हैं, कुनैन दवा, कुनैन जो होता है मलेरिया के लिए होता है, कुनैन दवा, तो कुनैन दवा मलेरिया के लिए होता है। तो आपसे पूछेगा मलेरिया के लिए किस दवा का उपयोग किया जाता है, तो कुनैन दवा, ठीक है। तो आप बोलेगा कुनैन दवा किस पेड़ से प्राप्त होता है, तो क्या बताएंगे, कमेंट कीजिएगा। तो याद रखना है सिनकोना की छाल से, ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो यहाँ पे दो आपका आंसर हो जाएगा, सिनकोना की छाल से कुनैन दवा बनता है जिसका उपयोग मलेरिया के लिए किया जाता है। तो मलेरिया के उपचार के लिए सिनकोना की छाल से कुनैन दवा बनाया जाता है। समझ में आया? तो कुनैन दवा मलेरिया के लिए उपयोगी होता है और इसको बनाया जाता है सिनकोना की छाल से। कॉफ़ी, कॉफ़ी आपसे पूछेगा कॉफ़ी में कौन सा क्या होता है या कॉफ़ी से कौन सा औषधि बनता है, तो कॉफ़ी से कैफीन औषधि बनता है। कॉफ़ी से कौन सा औषधि बनता है, तो कैफीन औषधि बनता है। और सबसे अधिक कॉफ़ी कहाँ है, ब्राज़ील में नंबर वन है, यानी ब्राज़ील में सबसे अधिक कॉफ़ी होता है, ठीक है। ब्राज़ील में सबसे अधिक कॉफ़ी होता है, आप जानते होंगे। डेढ़ सौ सालों से ब्राज़ील जो है कॉफ़ी के उत्पादन में नंबर वन है, ठीक है। तो कॉफ़ी में कौन सा औषधि होता है, कैफीन होता है, आप याद रखिएगा। और चाय बोलेगा तो चाय में नंबर वन कौन है, चाइना है, आप जानते हैं। चाय में नंबर वन कौन है, चीन। और भारत में बोलेगा तो आसाम, है ना। और चाय में क्या होता है, तो चाय से कौन सा औषधि बनता है, तो थीन। चाय में क्या पाया जाता है, थीन पाया जाता है, ये आप याद रखिएगा। चाय में क्या पाया जाता है, थीन पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है अफीम, ठीक है, हेरोइन किससे प्राप्त होता है? तो आप जानते हैं अफीम से प्राप्त होता है हेरोइन। हेरोइन किससे प्राप्त होता है? तो अफीम से प्राप्त होता है। ये सब तो आसान है, ठीक है, ये सब तो आसान है, आप लिख लीजिएगा, ठीक है। लेकिन अच्छा सवाल ऐसे बनेगा कि एस्पिरिन दवा जो है, एस्पिरिन आप जानते होंगे एस्पिरिन दवा, तो एस्पिरिन दवा जो है वो किस पौधा से प्राप्त होता है? कमेंट कीजिएगा, एस्पिरिन दवा किस पौधा से प्राप्त होता है, ठीक है। तो एस्पिरिन दवा याद रखना है विलो पौधा से प्राप्त होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एस्पिरिन दवा विलो से प्राप्त होता है, याद रखेंगे, एस्पिरिन दवा विलो से प्राप्त होता है। समझ में आया? एस्पिरिन दवा विलो से प्राप्त होता है। अब बोलेगा एंटीपायरेटिक, एंटीपायरेटिक किससे प्राप्त होता है? एंटीपायरेटिक जो दवा होता है, ठीक है, एंटीपायरेटिक, ठीक है, एंटीपायरेटिक दवा जो होता है वो किससे प्राप्त होता है? तो याद रखिएगा एंटीपायरेटिक दवा जो होता है वो सर्पगंधा से प्राप्त होता है। समझ में आया? सर्पगंधा के पेड़ से एंटीपायरेटिक प्राप्त होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा एंटीपायरेटिक दवा किससे बनता है? तो सर्पगंधा के पेड़ से एंटीपायरेटिक दवा बनता है। समझ में आया? इसके बाद बोलेगा आपको कि पेनिसिलिन, जो पेनिसिलिन आप जानते हैं कि एंटीबायोटिक है, तो पेनिसिलिन एंटीबायोटिक का निर्माण किससे होता है? बहुत पूछता है, पेनिसिलिन का निर्माण किससे होता है? तो आप याद रखेंगे कवक से। पेनिसिलिन का निर्माण किससे होता है? कवक फंजाई से होता है ना। तो पेनिसिलिन का निर्माण किससे होता है? कवक फंजाई से होता है। तो याद रखिएगा पेनिसिलिन का निर्माण किससे होता है? कवक फंजाई से। सारा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसलिए सारा आप अच्छा से रिवाइज कीजिएगा। इसके अलावा आपसे पूछेगा एट्रोपिन, एट्रोपिन जो होता है दर्द निवारक दवा होता है। एट्रोपिन क्या है? दर्द निवारक दवा है। तो ये किस पेड़ से बनता है बताइएगा। एट्रोपिन क्या है? दर्द निवारक दवा, यानी ये दर्द को दूर करने वाला दवा है। तो दर्द निवारक दवा एट्रोपिन किस पौधे से प्राप्त किया जाता है, किस पौधे से बनता है? तो याद रखिएगा दर्द निवारक दवा एट्रोपिन जो है बेलोडोना के पेड़ से बनता है। किससे बनता है? बेलोडोना पेड़ से। समझ में आया? तो याद रखिएगा बेलोडोना पेड़ से दर्द निवारक दवा एट्रोपिन का निर्माण होता है। समझ में आया? तो आपसे पूछेगा अगर कि वेलोडोना, वेलोडोना पेड़ से कौन सा दवा बनता है, तो एट्रोपिन दवा बनता है, जो कि दर्द निवारक यानी दर्द दूर करने के लिए उपयोगी होता है। समझ में आया? मधुमेह रोगी के लिए दवा कौन सा बन, मधुमेह रोगी के लिए जो दवा बनता है वो किस पेड़ से बनता है? मधुमेह रोगियों के लिए दवा, कमेंट कीजिएगा, मधुमेह रोगियों के लिए दवा किस पेड़ से बनता है? मधुमेह रोगियों के लिए दवा जो है, ठीक है, वो किस पेड़ से बनता है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है। तो याद रखिएगा मधुमेह रोगियों के लिए डहेलिया नामक वृक्ष से दवा बनाया जाता है। समझ में आया? तो डहेलिया याद रखिएगा, डहेलिया नामक वृक्ष से। समझ में आया? तो याद रखिएगा मधुमेह नामक रोगियों के लिए, मतलब मधुमेह रोगियों के लिए दवा जो होता है वो डहेलिया नामक वृक्ष से प्राप्त होता है। समझ में आया? तो इतना सवाल यहाँ से आप याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में पूछता है तो आप लिख लीजिएगा, अच्छे से लिखिएगा और रिवीजन करते रहिएगा। मधुमेह रोगियों के लिए जो दवा बनता है वो डहेलिया नामक वृक्ष से बनता है, वेलोडोना से एट्रोपिन नामक दवा बनता है, कवक से पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक बनता है, सर्पगंधा से एंटीपायरेटिक दवा बनता है, विलो नामक पौधा से एस्प्रिन नामक दवा बनता है, अफीम से हेरोइन बनता है, चाय से थीन, चाय में थीन नामक औषधि होता है, कॉफ़ी में कैफीन नामक औषधि होता है और मलेरिया के लिए कुनैन दवा आता है, तो कुनैन दवा सिनकोना की छाल से बनता है और तंबाकू में निकोटीन नामक औषधि होता है। तो ये सब आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। Which of the following most efficiently convert solar energy into chemical energy. आपसे पूछ रहा है इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो बहुत अधिक कुशलता से, ठीक है, ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। आपसे पूछ रहा है इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो बहुत अधिक कुशलता से सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। सोलर एनर्जी यानी सूर्य का धूप, धूप है, धूप से वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। तो कौन सा ऐसा सही आंसर होगा? तो आंसर कमेंट कीजिएगा, आंसर क्या होगा? तो सही आंसर क्या होगा? याद रखेंगे क्लोरेला, क्लोरेला नामक शैवाल। आप जानते हैं क्लोरेला, याद रखेंगे क्लोरेला नामक शैवाल को अंतरिक्ष यान के कैबिन के हौज में लगाकर अंतरिक्ष यात्री को प्रोटीन युक्त भोजन, जल और ऑक्सीजन प्राप्त होता है। तो याद रखेंगे क्लोरेला नामक शैवाल जो है वो क्या करता है, सोलर एनर्जी यानी सूर्य का धूप को फिर केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, है ना। मतलब आपको समझने का क्वेश्चन था खाली, क्या लिखा है देखिए, solar energy into chemical energy, इसका मतलब ये प्रकाश संश्लेषण के बारे में बता रहा है, नहीं बता रहा है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, सौर ऊर्जा से आपका कन्वर्ट होता है केमिकल एनर्जी में, है ना। तो इसका मतलब ये आपसे पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो प्रकाश संश्लेषण करता है। तो अब जीव प्रकाश संश्लेषण तो नहीं करेगा, है ना, समझ में आया। तो प्रकाश संश्लेषण करेगा कौन, जो पौधा है वही करेगा। तो पौधा में शैवाल जो होता है वो प्रकाश संश्लेषण करता है, क्योंकि शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है। कल हम लोग पढ़े ना कि शैवाल में क्या होता है, क्लोरोफिल पाया जाता है, यानी पर्ण हरित पाया जाता है शैवाल में। तो ये लिखिएगा, शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है, ठीक है, क्लोरोफिल पाया जाता है। क्लोरोफिल जब पाया जाएगा तो इसका मतलब ये क्या कहलाता है, ऑटोट्रॉप्स कहलाता है, क्योंकि ये खुद से खाना बनाता है। तो ये पहले स्क्रीनशॉट लीजिएगा, क्लोरेला जो है शैवाल है और शैवाल में क्या होता है, याद रखिएगा क्लोरोफिल पाया जाता है, ठीक है, क्लोरेला शैवाल है और इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। अब जब शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है तो इसका मतलब शैवाल क्या होगा, ऑटोट्रॉप्स होगा, क्योंकि वो खुद से खाना बनाएगा। तो शैवाल क्या होता है एग्जाम में पूछता है, तो शैवाल, शैवाल याद रखिएगा ऑटोट्रॉपिक होता है, ऑटोट्रॉपिक होता है शैवाल, यानी शैवाल खुद से खाना बनाता है। समझ में आया। तो जब ये खुद से खाना बनाएगा इसका मतलब जो भी शैवाल होगा वो क्या करेगा, वो आपका फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया करता होगा, है ना, समझ में आया। तो आंसर क्या होगा, Solar energy into chemical energy यानी फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया कौन करता है? तो क्लोरेला नामक शैवाल करता है। समझ में आया? तो क्वेश्चन आपको समझना था बस। आपसे पूछ रहा था कि इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन होगा जो बहुत अच्छी तरह से, बहुत दक्षता से सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है यानी फोटोसिंथेसिस करता है। तो क्लोरेला शैवाल जो होता है वो ऑक्सीजन का निर्माण करता है, फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया करता है। शैवाल के अध्ययन को क्या कहा जाता है? फाइकोलॉजी कहा जाता है। याद रखेंगे शैवाल के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, शैवाल के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। और शैवाल का बहुत सारा यूजेज है, जैसे भोजन के रूप में फोरफायरा, एल्बा, सरगासन, लेमिनेरिया और नॉस्टॉक शैवाल का उपयोग किया जाता है। आयोडीन बनाने में लेमिनेरिया, फ्यूकस, इन सब शैवालों का उपयोग किया जाता है। खाद के रूप में नॉस्टॉक, एनाबीना, कैल्प शैवाल का उपयोग किया जाता है। अनुसंधान कार्यों में क्लोरेला, बेलोनिया शैवाल का उपयोग किया जाता है। औषधि के रूप में आप जानते हैं कि टिंचर आयोडीन बनाने में लेमिनेरिया का उपयोग किया जाता है। लेमिनेरिया शैवाल से टिंचर आयोडीन प्राप्त किया जाता है। तो ये सब हम लोग कल पढ़े हैं, तो अगर आप कल का क्लास नहीं देखे हैं तो आपसे आग्रह करेंगे आप कल का क्लास भी देखें, ठीक है, क्योंकि रोज़ तो आपको एक ही सवाल तो नहीं बता सकते ना, ठीक है। तो वो क्लास भी आप ज़रूर देखें, वहाँ से भी आपके एग्जाम में बहुत सारे सवाल देखने को मिलेंगे। अगला सवाल, the two phased method of vegetative nomination was given by. आपसे पूछ रहा है कि वनस्पतिक नामांकन की द्विनाम पद्धति किसके द्वारा विकसित किया गया है। यानी आपसे पूछ रहा है कि वनस्पति नामांकन मतलब पेड़ पौधा का जो नामांकन होता है उसका द्विपद्धति जो है, यानी बायोनोमियल आप पढ़े हैं ना कि द्विनाम पद्धति जो है उसके बारे में पूछ रहा है कि पेड़ पौधा का जो नामांकन होता है उसका द्विनाम पद्धति के बारे में किसने बताया। ठीक है, तो कमेंट कीजिए। आपको रेगुलर रहना चाहिए, आप रेगुलर रहें, क्योंकि कोई गारंटी नहीं है कि आज के क्लास में हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो आपके एक एग्जाम में आ जाए, एसएससी के एग्जाम में आ जाए या आपके एनटीपीसी के एग्जाम में आ जाए, है ना। हो सकता है कि आज वाला क्लास आपके एग्जाम में ना आए, कल वाला जो सेशन लिए थे हो सकता है उससे आपके सेशन में आ जाए और आज वाला सेशन से आपके दोस्त के एग्जाम में आ जाए। इसलिए आप रेगुलर रहिए, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा सीखने मिलेगा और रिवीजन होते रहेगा तो आपका ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो आंसर कमेंट कीजिए वनस्पति, ठीक है, वनस्पति या जीवों के नामांकन के द्विनाम पद्धति के बारे में किसने बताया। तो बहुत आसान है, कार्लस लीनियस यानी सी लीनियस, ठीक है। तो याद रखिएगा सी लीनियस जो है सही आंसर होगा, तो याद रखेंगे कार्ल, कार्लस लीनियस, ठीक है। तो कैरोलस लीनियस, तो याद रखेंगे कैरोलस लीनियस ने सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में जीवों के नामांकन की द्विनाम पद्धति दिया था, ठीक है। तो याद रखेंगे कैरोलस लीनियस। और कैरोलस लीनियस को क्या कहा जाता है? फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहा जाता है। समझ में आया? फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहा जाता है, यानी वर्गी वर्गीकरण का पिता कहा जाता है। तो याद रखेंगे फादर ऑफ टेक्सोनॉमी किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहा जाता है कैरोलस लीनियस को। समझ में आया? तो याद रखेंगे कैरोलस लीनियस को फादर ऑफ टेक्सोनॉमी या फिर वर्गीकरण का जन्मदाता कहा जाता है, वर्गीकरण का जन्मदाता कहा जाता है। और कैरोलस लीनियस ने सबसे पहले जीवों के नामांकन के लिए द्विनाम पद्धति विकसित किया था, ठीक है, याद रखिएगा। अब यहाँ से और सवाल क्या पूछ सकता है आपके लिए, देखिए ये तो ठीक है, लेकिन अब आपसे पूछ सकता है कि यहाँ पे कौन कौन सा, जैसे पहला लेटर क्या बताता है, दूसरा लेटर क्या बताता है ना, तो इसको देख लीजिए थोड़ा सा। आपसे पूछ सकता है प्रत्येक जीवधारी का नाम जो होता है वो कौन से भाषा के अनुसार है, यानी ये जो अभी हम हम लोग पढ़ रहे हैं द्विनाम पद्धति, इसमें किस भाषा का उपयोग किया जाता है द्विनाम पद्धति में, ये भी पूछता है, तो लैटिन भाषा, ठीक है। तो याद रखिएगा द्विनाम पद्धति जो है इसमें लैटिन भाषा का उपयोग किया गया है, ठीक है, और ये लैटिन भाषा से मिलकर बना है, तो याद रखिएगा लैटिन भाषा से मिलकर बना है, ठीक है। और पहला शब्द जो है वो किस चीज़ को बताता है, दूसरा शब्द किस चीज़ को बताता है, ये पूछता है आपसे। तो द्विनाम पद्धति का फर्स्ट शब्द किसको बताता है, कमेंट कीजिएगा, फर्स्ट शब्द किसको बताता है और सेकंड शब्द किसको बताता है, ठीक है। आप अच्छे से लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए हम हम शॉर्ट में लिख रहे हैं तो आप समझिए और अच्छे से लिखिए इसको, ठीक है। तो आपसे पूछेगा द्विनाम पद्धति किस भाषा में है, तो याद रखेंगे प्रत्येक जीवधारी का नाम लैटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला शब्द जो है वंश को बताता है, यानी जेनरिक नेम को बताता है, समझ में आया। और दूसरा शब्द जो है वो जाति नाम को बताता है, समझ में आया। तो ये आप याद रखिएगा, पहला शब्द वंश नाम को बताता है और दूसरा शब्द जाति नाम को बताता है। ये एग्जाम में बहुत पूछता है, ठीक है। तो द्विनाम पद्धति में जो दो नाम होता है, द्विनाम पद्धति में दो शब्द जो है वो लैटिन भाषा के दो शब्दों से मिला है, जेनरिक नेम। फिर से लिख देते हैं, फर्स्ट शब्द बोलेगा तो जेनरिक नेम, इंग्लिश में थोड़ा लिख देते हैं। फर्स्ट शब्द क्या बताता है, जेनरिक नेम को बताता है, याद रखिएगा फर्स्ट शब्द जेनरिक नेम को बताता है, जेनरिक नेम यानी वंश नाम को बताता है, याद रखिएगा वंश को बताता है, ठीक है। और सेकंड शब्द अगर आपसे पूछ देगा तो सेकंड शब्द किसको बताता है, तो सेकंड शब्द जाति को बताता है। जाति तो आप जानते ही हैं, जाति मतलब स्पीसीज को बताता है, ठीक है, स्पीसीज नेम को बताता है। तो ये आप याद रखिएगा, स्पीसीज नेम को बताता है कौन, ठीक है, समझ में आया। सेकंड जो शब्द होगा वो स्पीसीज नेम को बताता है, ठीक है, जाति को बताता है, समझ में आया। तो इतना सवाल आप याद रखिएगा। और यहाँ से और भी कुछ सवाल बनता है, जैसे मनुष्य को क्या कहा जाता है, तो होमोसेपियंस, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस है, ठीक है। फ्रॉग का वैज्ञानिक नाम क्या है, फटाफट कमेंट कीजिएगा, फ्रॉग का वैज्ञानिक नाम क्या है, ठीक है। कैट का वैज्ञानिक नाम क्या है, ठीक है, फ्रॉग और कैट का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो फ्रॉग का तो आप सब जानते हैं कि राना टिग्रीना, टर टर करता है तो टिग्रीना हो गया। फ्रॉग का वैज्ञानिक नाम राना टिग्रीना, याद रखेंगे, फ्रॉग का वैज्ञानिक नाम राना टिग्रीना। कैट का वैज्ञानिक नाम बोलेगा, कैट यानी बिल्ली, बिल्ली का वैज्ञानिक नाम फेलिस डोमेस्टिका, बिल्ली का वैज्ञानिक नाम फेलिस डोमेस्टिका। तो याद रखेंगे बिल्ली का वैज्ञानिक नाम फेलिस डोमेस्टिका, ठीक है। अब आपसे पूछेगा कुत्ता का वैज्ञानिक नाम, डॉग का वैज्ञानिक नाम, ठीक है। तो डॉग का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, तो डॉग जानते हैं फैमिली की तरह है, ठीक है, तो कैनिस फैमिलीज, ठीक है। तो डॉग का वैज्ञानिक नाम क्या है, कैनिस फैमिलीज। तो याद रखिएगा डॉग का वैज्ञानिक नाम होता है कैनिस फैमिलीज, याद रखेंगे डॉग का वैज्ञानिक नाम कैनिस फैमिलीज। और गाय का वैज्ञानिक नाम बोलेगा तो गाय घर में क्या है, बॉस है, तो गाय बोस इंडिकस, ठीक है। गाय का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, बोस इंडिकस, क्योंकि गाय घर में बॉस के रूप में रहती है, तो गाय का वैज्ञानिक नाम बोस इंडिकस, याद रखिएगा गाय का वैज्ञानिक नाम बोस इंडिकस, ठीक है। मक्खी पूछेगा तो मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? मक्खी मतलब हाउस फ्लाई आप जानते हैं, तो मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? मस्का डोमेस्टिका। मक्खी जो है सब जगह इधर उधर इधर उधर करते रहती है ना, मक्खी यानी मस्का लगाती है, ऐसे बोल सकते हैं, मक्खी मस्का लगाती है, तो मक्खी मस्का डोमेस्टिका, ठीक है। डोमेस्टिक मतलब घर होता है, तो मक्खी हो गया मस्का डोमेस्टिका। तो ऐसे याद रख सकते हैं, मक्खी यानी हाउस फ्लाई को को क्या कहा जाता है वैज्ञानिक नाम में? तो मक्खी का वैज्ञानिक नाम होता है मस्का डोमेस्टिका, ठीक है। मैंगो पूछेगा तो मैग्नीफेरा इंडिका आप जानते हैं, मैंगो का मैग्नीफेरा इंडिका। धान पूछेगा तो धान या चावल बोलेगा तो याद रखेंगे ओरजाया सेटिवा, ओरजाया सेटिवा। धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? ओरजाया सेटिवा, ठीक है। तो ये याद करिएगा, धान का चावल का वैज्ञानिक नाम ओरजाया सेटिवा, ठीक है। अब आपसे पूछेगा मटर, मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो याद रखेंगे पीसम सेटिवम। मटर का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? पीसम सैटिवम। इंपॉर्टेंट है, मटर का वैज्ञानिक नाम पीसम सैटिवम, लेकिन यहीं से पता चल रहा है पी है ना, तो मटर पी, पी का वैज्ञानिक नाम पीसम सैटिवम, ठीक है। तो ये याद कर लीजिएगा, पी का वैज्ञानिक नाम पीसम सैटिवम, आसान था। इसके अलावा गेहूं का पूछ सकता है, गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा। तो गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो याद रखिएगा गेहूं का वैज्ञानिक नाम होता है ट्रिटिकम, ठीक है। गेहूं का वैज्ञानिक नाम होता है ट्रिटिकम एस्टिवम, गेहूं का वैज्ञानिक नाम ट्रिटिकम एस्टिवम। तो याद रखेंगे गेहूं का वैज्ञानिक नाम होता है ट्रिटिकम एस्टिवम, इंपॉर्टेंट है, गेहूं का वैज्ञानिक नाम ट्रिटिकम एस्टिवम। सरसों का वैज्ञानिक नाम अगर आपसे बोल देगा सरसों का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो कमेंट कीजिएगा सरसों का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो ब्रासिका, याद रखिएगा ब्रासिका, इंपॉर्टेंट है, रिवीजन करते रहिए, ये सब सवाल पूछता है एग्जाम में, है ना। तो सरसों का वैज्ञानिक नाम ब्रासिका कैम्पेस्ट्रीज, ब्रासिका कैम्पेस्ट्रीज। तो याद रखेंगे सरसों का वैज्ञानिक नाम है ब्रासिका कैम्पेस्ट्रीज, ठीक है। तो इतना सवाल आप याद रखिएगा जो आपके एग्जाम में आता है बार बार, ठीक है। उम्मीद करेंगे आपको समझ समझा पाए होंगे हम। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। अगर कोई भी सवाल में आपको डाउट लगता है या समझ में नहीं आता या कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप ऑफलाइन कमेंट कीजिएगा, अगर मैं देखूंगा तो आप आपको रिप्लाई करूंगा, ठीक है। अगला सवाल, अंतःजाइलमी यानी इन इंट्राजाइलरी फ्लोएम पाया जाता है। Intraxylary phloem is found in found in आपसे पूछ रहा है intraxylary phloem is found in, अंतःजाइलमी फ्लोएम कहाँ पाया जाता है? तो कमेंट कीजिए अंतःजाइलमी फ्लोएम कहाँ पाया जाता है। तो याद रखना है स्ट्रिकना, स्ट्रिकना में पाया जाता है। याद रखेंगे अंतःजाइलमी या इंट्राजाइलमी फ्लोएम कहाँ पाया जाता है, तो याद रखेंगे स्ट्रिकना में अंतःजाइलमी फ्लोएम पाया जाता है। और फ्लोएम के बारे में आप जानते हैं फ्लोएम किस चीज़ का संवहन करता है, कमेंट कीजिएगा। जाइलम और फ्लोएम पौधा में होता है जाइलम और फ्लोएम, तो फ्लोएम के द्वारा किस चीज़ का संवहन किया जाता है ये आप कमेंट कीजिए, ठीक है। तो याद रखिएगा अंतःजाइलमी इंट्राजाइलरी फ्लोएम पाया जाता है किसमें, तो स्ट्रिकना में पाया जाता है। अगला सवाल देखते हैं।
अगला सवाल है, which of the following creature prepare its food from inorganic matter. इनमें से कौन सा जीव अपना भोजन अकार्बनिक पदार्थों से निर्मित करता है? तो कमेंट करेंगे, इनमें से कौन सा जीव अपना भोजन अकार्बनिक पदार्थों से निर्मित करता है? तो याद रखना है रबर प्लांट। रबर प्लांट अपना भोजन अकार्बनिक पदार्थों द्वारा प्राप्त करता है। ठीक है, तो याद रखेंगे रबर प्लांट अपना भोजन अकार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करता है। अगला सवाल, the type of fruit in which lychee can be placed in. फल का वह प्रकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है। तो आंसर कमेंट करेंगे, फल का वह प्रकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है। तो आप सभी जानते हैं कि लीची जो है एक प्रकार का नट है। याद रखेंगे लीची क्या है, एक प्रकार का नट है, यानी फल का वह प्रकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है वह क्या है, तो नट है, याद रखेंगे। अगला सवाल, which of the following fruit is a nut. इनमें से कौन सा फल नट है? तो आंसर करेंगे इनमें से कौन सा फल नट है, यानी नट का एग्जाम्पल कौन सा फल है। तो अभी तुरंत पढ़े थे कि लीची, लीची जो है याद रखना है एक नट है। ठीक है, लीची एक नट है। तो जो भी बच्चे क्लास में लाइव हैं और सवाल का जवाब नहीं कर रहे हैं उनसे आग्रह करेंगे, चाहे आप अभी लाइव देख रहे हो या फिर बाद में अगर आप क्लास देखते हैं तो भी आपसे अनुरोध करेंगे कि जो भी सवाल आपके स्क्रीन पर आएगा आप उन सवालों के आंसर कमेंट कीजिएगा। ठीक है, अगला सवाल है, which of the following material is found in garlic. Garlic यानी लहसुन में कौन सा पदार्थ पाया जाता है? तो कमेंट कीजिएगा, गार्लिक लहसुन में कौन सा पदार्थ पाया जाता है। तो याद रखना है गार्लिक में एलिसिन नामक पदार्थ पाया जाता है। याद रखेंगे गार्लिक लहसुन में एलिसिन नामक पदार्थ पाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, गार्लिक लहसुन में एलिसिन नामक पदार्थ पाया जाता है। ठीक है, अगला सवाल, who makes gossamer silk. आपसे पूछ रहा है गोजामेर सिल्क का निर्माण कौन करता है, यानी पतला रेशम का निर्माण कौन करता है। तो कमेंट कीजिए, पतला रेशम का निर्माण कौन करता है, गोजामेर सिल्क का निर्माण कौन करता है। ठीक है, तो गोजामेर सिल्क का निर्माण कौन करता है? तो याद रखना है मकड़ी, स्पाइडर। स्पाइडर जो है पतला रेशम का निर्माण करता है। गोजामेर सिल्क का निर्माण कौन करता है? तो गोजामेर सिल्क या पतला रेशम रेशम का निर्माण मकड़ी स्पाइडर के द्वारा किया जाता है।
अगला सवाल, which living tissue acts as a bionutrient carrier in higher plants. ठीक है, तो आंसर कमेंट करेंगे, कौन सा जीवित ऊतक उच्च वर्गीय पौधों में जैव पोषक वाहक का कार्य करता है। तो काफ़ी अच्छा सवाल है और आसान सवाल है, तो आंसर कमेंट कीजिएगा कि कौन सा सवाल समझ में आ गया होगा, कौन सा जीवित ऊतक उच्च वर्गीय पौधों में जैव पोषक वाहक का कार्य करता है, यानी पोषक पदार्थों को पहुंचाने का काम करता है। यानी पौधों में कौन सा ऐसा चीज़ है जो अलग-अलग भागों तक पोषक पदार्थों को पहुंचाने का काम करता है, ऐसा पूछ रहा है। तो कमेंट कीजिए आंसर क्या होगा। ठीक है, तो आंसर क्या होगा आप सभी जानते हैं कि एक होता है जाइलम, दूसरा होता है फ्लोएम। तो जाइलम क्या करता है, जाइलम जल को पहुंचाने का काम करता है, है ना। जाइलम क्या करता है, जाइलम याद रखिएगा, अगर जाइलम बोलता तो जौ से जल होता है, तो जाइलम क्या करता है, जल, जल व खनिज लवणों का संवहन करता है, जल व खनिज लवण का संवहन करता है, जाइलम जल व खनिज लवण को पहुंचाने का काम करता है। ठीक है, तो जाइलम क्या करता है, जल व खनिज लवण का संवहन करता है। तो ये एक चीज़ याद रखिएगा, जाइलम जल और खनिज लवण का संवहन करता है। ठीक है, लेकिन आपसे पूछा क्या है, जैव पोषक वाहक यानी बायोन्यूट्रिएंट कैरियर के रूप में काम कौन करता है, तो आंसर क्या होगा, फ्लोएम होगा। समझ में आया, क्योंकि जाइलम जल व खनिज लवण का संवहन करता है, जबकि फ्लोएम क्या होता है, बायोन्यूट्रिएंट्स का संवहन करता है। यानी फ्लोएम क्या है, एक संवहनीय ऊतक है और इसका मुख्य कार्य पत्तियों द्वारा बनाए गए भोजन को पौधे के अन्य भागों में पहुंचाना होता है। जानते होंगे आप लोग, तो याद रखेंगे फ्लोएम का मुख्य कार्य पत्तियों द्वारा बनाए गए भोजन को पौधे के अनेक भागों में पहुँचाना होता है। ठीक है, समझ में आया। और आपसे एक सवाल पूछ सकता है कि पौधे के आयु के निर्धारण की विधि को क्या कहा जाता है, तो डेंड्रोक्रोनोलॉजी। याद रखेंगे डेंड्रो, डेंड्रोक्रोनोलॉजी पौधे के आयु के निर्धारण की विधि होती है। जैसे हम लोग जानते हैं कि पौधे की आयु की गणना जाइलम ऊतक के वार्षिक वलय को गिनकर किया जाता है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पौधे का आयु को कैसे हम पता कर सकते हैं कि पौधा जो है कितने साल का है, तो याद रखेंगे कि पौधे में जो जाइलम ऊतक होता है उसका वार्षिक वलय, उसमें जो रिंग होता है ना, उसको गिनकर हम पौधे की आयु को निर्धारित कर सकते हैं। तो याद रखेंगे पौधे की आयु की गणना उसके उसमें उपस्थित वार्षिक वलय को गिनकर किया जाता है और पौधे की आयु के निर्धारण की विधि को क्या कहा जाता है, डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहा जाता है। तो ये वाला टर्म लिख लीजिएगा थोड़ा सा, डेंड्रोक्रोनोलॉजी। ठीक है, नीचे लिखते हैं तो डेंड्रो डेंड्रोक्रोनोलॉजी, इसमें क्या किया जाता है, तो पौधे के आयु ज्ञात करने की विधि है। ठीक है, तो पूछेगा तो याद रखिएगा पौधे की आयु निर्धारण करने का विधि, पौधे की आयु निर्धारित करने की विधि, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ देता है, ठीक है। पौधे की आयु निर्धारण करने की विधि को क्या कहा जाता है? तो याद रखेंगे डेंड्रोक्रोनोलॉजी। समझ में आया? तो पौधे की आयु निर्धारण करने की विधि को क्या कहा जाता है? डेंड्रोक्रोनोलॉजी। और इसमें क्या किया जाता है? पौधे में उपस्थित रिंग या वलय को काउंट करके आयु निकाला जाता है, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछेगा क्लोरोफिल में कौन सा धातु होता है या कौन सा तत्व होता है, आपसे पूछेगा क्लोरोफिल में कौन सा तत्व होता है, तो याद रखिएगा क्लोरोफिल में मैग्नीशियम तत्व होता है। क्लोरोफिल में क्या होता है? मैग्नीशियम होता है, एम जी बारह होता है। समझ में आया? तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम और मैग्नीज दोनों ऑप्शन देगा, लेकिन याद रखिएगा मैग्नीशियम होता है। क्लोरोफिल में क्या होता है? मैग्नीशियम होता है। याद रखेंगे क्लोरोफिल में मैग्नीशियम एम जी होता है, ठीक है। और आपको पता होगा कि लाल प्रकाश में क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण का दर सबसे अधिक होता है और बैंगनी प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण का दर सबसे कम होता है। कल ही पढ़े हैं, तो जो भी बच्चे कल का क्लास नहीं देखे हैं उनसे आग्रह करेंगे आप कल का क्लास भी अवश्य देखें। अगला सवाल, Which scientist is related to hybridization of garden pea? शायद आज ही आज ही का क्लास है, ठीक है। Which scientist is related to hybridization of garden pea? Garden pea के हाइब्रिडाइजेशन से कौन वैज्ञानिक संबंधित हैं? तो कमेंट करेंगे गार्डन पी के हाइब्रिडाइजेशन के लिए किस वैज्ञानिक को जाना जाता है। तो काफ़ी अच्छा सवाल है, कमेंट कीजिएगा। तो गार्डन पी के लिए किनको जाना जाता है? गार्डन पी के हाइब्रिडाइजेशन के लिए किनको जाना जाता है? ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? याद रखेंगे गेगर मेंडल। सही आंसर क्या होगा? गेगर मेंडल। याद रखेंगे कि गेगर मेंडल को गार्डन पी के हाइब्रिडाइजेशन के लिए जाना जाता है, ठीक है। तो याद रखेंगे गेगर मेंडल को गार्डन पी के हाइब्रिडाइजेशन के लिए जाना जाता है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे कि गेगर मेंडल को गार्डन पी के हाइब्रिडाइजेशन के लिए जाना जाता है। अब आपसे सवाल पूछ सकता है, ध्यान से देखिएगा, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया? पता है तो कमेंट कीजिएगा। आप जानते होंगे विटेकर, विटेकर के द्वारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया। एग्जाम में पूछता है कि इनमें से किसके द्वारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया, तो विटेकर के द्वारा पांच प्रकार का क्लासिफिकेशन दिया गया था। यानी परम याद रखेंगे परंपरागत द्विजगत वर्गीकरण का स्थान विटेकर द्वारा सन उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रस्तावित किया गया था और उनके अनुसार पांच जगत किंगडम कौन कौन सा है? मोनेरा, प्रोटिस्टा, प्लांट, कवक, कवक मतलब फंजाई और एनिमल, ठीक है। तो ये पांच प्रकार का याद रखेंगे कि जीवों में बांटा गया था विटेकर के द्वारा, ठीक है। तो याद रखिएगा विटेकर को क्या कहा जाता है, तो विटेकर के द्वारा पांच जगत किंगडम दिया गया, यानी फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसके द्वारा दिया गया? विटेकर के द्वारा दिया गया, ठीक है। और फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किनको कहा जाता है? तो याद रखिएगा फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किनको कहा जाता है? कार्ल लीनियस को कहा जाता है, ठीक है। तो कार्ल लीनियस को क्या कहा जाता है? Father of taxonomy Carolus Linnaeus को कहा जाता है फादर ऑफ टैक्सोनॉमी। समझ में आया? इसके अलावा यहाँ पे देखिए Darwin, Charles Darwin, Charles Darwin आप जानते होंगे चार्ल्स डार्विन के बारे में, ठीक है। तो चार्ल्स डार्विन ने क्या दिया था? डार्विनिज्म का सिद्धांत दिया था, ठीक है। आप जानते हैं कि जैव विकास के संबंध में डार्विनवाद सर्वाधिक मतलब प्रसिद्ध है। डार्विनवाद जो है ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। डार्विन ने एक सिद्धांत दिया था, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा फेमस है। उसमें क्या कहा गया था? डार्विन ने कहा था कि ध्यान दीजिएगा, बीगल नामक विश्व सर्वेक्षण जहाज पर पूरे विश्व का भ्रमण किया। सबसे पहले चार्ल्स डार्विन ने बीगल नामक विश्व सर्वेक्षण जहाज पर पूरे विश्व का भ्रमण किया था। और डार्विनवाद के अनुसार, याद रखेंगे, डार्विनवाद के अनुसार सभी जीवों में प्रचुर संतानोत्पत्ति की क्षमता होती है, अतः अधिक आबादी के कारण प्रत्येक जीवों को अपनी आवश्यकता की पूर्ति हेतु दूसरे जीवों से जीवन प्रयत्न संघर्ष करना पड़ता है। बिल्कुल सही, मतलब प्रत्येक आबादी अधिक हो गया तो उसके कारण प्रत्येक जीवों को अपनी आवश्यकता के अनुसार दूसरे जीवों से क्या करना पड़ता है, संघर्ष करना पड़ता है। जैसे आदमी के वजह से बहुत सारे जीव जंतु अभी मर रहे हैं, हम लोग पेड़ पौधा काट रहे हैं अपने लाइफ को बचाने के लिए, तो उसकी वजह से बहुत सारे जीव जंतु हम लोगों से संघर्ष कर रहा है। ये संघर्ष सजातीय, अंतर्जातीय या पर्यावरणीय हो सकते हैं, किसी भी प्रकार का संघर्ष हो सकता है, सजातीय, पर्यावरणीय, ठीक है। तो ये किसने कहा था, चार्ल्स डार्विन ने कहा था, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। वैसे ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ से इंपॉर्टेंट आपको ये पूछ सकता है कॉपरनिकस के द्वारा कौन सा सिद्धांत दिया था, तो आप जानते हैं सूर्य केंद्रीय सिद्धांत कॉपरनिकस के द्वारा दिया गया था, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। और यहाँ से आपका सवाल क्या क्या पूछ सकता है वो ध्यान दीजिएगा, जो इंपॉर्टेंट है बायोलॉजी में, ठीक है। अगर आपसे पूछेगा कि डायबिटीज़ के बारे में किसने बताया, कमेंट कीजिएगा डायबिटीज़ के बारे में किसने बताया, ठीक है। डायबिटीज़ के बारे में किसने बताया, तो याद रखेंगे बे, बैटिंग और बेस्ट ने बताया, है ना। तो बेंटिंग याद रखिएगा, डायबिटीज़ के बारे में किसने बताया, बेंटिंग ने डायबिटीज़ के बारे में बताया। आरएनए पूछेगा और डीएनए भी बहुत पूछता है, तो आरएनए और डीएनए, तो बताइएगा आरएनए, आरएनए आर से है ना, तो आर्थर अर्ग और वाटसन के द्वारा बताया गया। आरएनए का खोज आर्थर अर्ग और जेम्स वाटसन, ठीक है। तो आर्थर अर्ग और जेम्स वाटसन के द्वारा आरएनए का खोज किया गया। इसको थोड़ा सा देख लीजिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो याद रखिएगा आर्थर अर्ग और जेम्स वाटसन के द्वारा आरएनए का खोज किया गया। लेकिन डीएनए पूछेगा तो डीएनए में क्या होगा, क्रिक आ जाते हैं, ठीक है। तो डीएनए का खोज किसने किया, तो याद रखिएगा जेम्स वाटसन और क्रिक ने, वाटसन दोनों में है, ठीक है। तो जेम्स वाटसन और क्रिक, तो डीएनए की खोज किसके द्वारा किया गया, जेम्स वाटसन और क्रिक के द्वारा किया गया। ये आप याद रखिएगा, बहुत पूछता है जेम्स वाटसन और क्रिक, अच्छे से लिखिएगा। तो याद रखेंगे डीएनए का खोज किसने किया, जेम्स वाटसन और क्रिक ने किया। इंसुलिन पूछेगा, इंसुलिन भी बहुत पूछता है। इंसुलिन क्या है सबसे पहले, तो इंसुलिन एक हार्मोन है, है ना। इंसुलिन क्या है, इंसुलिन हार्मोन है। और इंसुलिन हार्मोन कहाँ से निकलता है आपको पता होगा तो कमेंट कीजिएगा, इंसुलिन हार्मोन कहाँ से निकलता है। आप जानते हैं कि अग्नाशय के बीटा सेल से इंसुलिन नामक हार्मोन निकलता है। और इंसुलिन के बारे में किसने बताया, बेंटिंग और बेस्ट ने बताया, ठीक है। तो याद रखिएगा बेंटिंग और बेस्ट ने बताया, ठीक है। तो बेंटिंग और बेस्ट ने इंसुलिन का खोज किया, ठीक है। और इंसुलिन क्या है, एक हार्मोन है। याद रखिएगा हैजा का टीका बहुत इंपॉर्टेंट है, हैजा का टीका, हैजा का टीका का खोज किसने किया, हैजा का टीका का खोज किसने किया? तो याद रखिएगा रॉबर्ट कोच, ठीक है, याद रखेंगे रॉबर्ट कोच के द्वारा, ठीक है, रॉबर्ट कोच के द्वारा, ठीक है, रॉबर्ट कोच के द्वारा हैजे का टीका बनाया गया था। तो याद रखेंगे रॉबर्ट कोच हैजा का टीका, और साथ साथ याद रखेंगे टीबी, दोनों इंपॉर्टेंट है। टीबी का जो कीटाणु होता है, ठीक है, तो इसके बारे में किसने बताया? तो टीबी के कीटाणु के बारे में भी रॉबर्ट कोच ने बताया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है एग्जाम में बहुत ज़्यादा कि रॉबर्ट कोच से संबंधित पूछेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा हैजा और टीबी दोनों के बारे में किसने बताया? रॉबर्ट कोच ने बताया। और टीबी को यक्षमा कहा जाता है, तपेदिक कहा जाता है, आप जानते होंगे, है ना। तो याद रखिएगा कि टीबी और हैजा दोनों के बारे में किसने बताया? रॉबर्ट कोच ने बताया, ठीक है। इसके अलावा मलेरिया में जो कीटाणु होता है उसका खोज किसने किया, यानी मलेरिया का खोज किसने किया ऐसे ही पूछ सकता है, या मलेरिया के कीटाणु का खोज किसने किया पूछ सकता है। तो मलेरिया के कीटाणु के बारे में सबसे पहले किसने बताया? रोनाल्ड रॉस ने बताया। तो याद रखिएगा रोनाल्ड रॉस, मलेरिया के कीटाणु के बारे में किसने बताया? रोनाल्ड रॉस ने बताया। टाइफाइड के कीटाणु के बारे में किसने बताया? तो याद रखिएगा पूछता है सवाल, टाइफाइड के कीटाणु के बारे में किसने बताया, ठीक है। तो टाइफाइड के बारे में किसने बताया? तो याद रखिएगा इवर्थ ने बताया। सबसे पहले टाइफाइड का खोज किसने किया? तो इवर्थ नाम के वैज्ञानिक ने टाइफाइड के कीटाणु के बारे में बताया, ठीक है। पेचिस और प्लेग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पेचिस और प्लेग के कीटाणु के बारे में किसने बताया? तो पेचिस और प्लेग दोनों याद रखिएगा एक ही व्यक्ति हैं पेचिस और प्लेग के बारे में बताने वाले। तो पेचिस और प्लेग के कीटाणु के बारे में कीटाजारो ने बताया, ठीक है। तो ये तो आसानी से याद हो जाएगा कि पेचिस और प्लेग के कीटाणु के बारे में किसने बताया? तो कीटाजारो ने बताया। तो कीटाजारो याद रखिएगा, पेचिस और प्लेग का खोज किसने किया? कीटाजारो ने किया, ठीक है। चेचक का टीका बहुत पूछता है, तो चेचक का टीका आप जानते हैं एडवर्ड जेनर के द्वारा, चेचक का टीका, तो चेचक का टीका याद रखिएगा एडवर्ड जेनर के द्वारा चेचक का टीका, ठीक है। कुछ साल बाद हम लोग पढ़ेंगे कोरोना वायरस का टीका, है ना। तो चेचक का टीका एडवर्ड जेनर, देखिए अब कौन खोजते हैं, है ना, एडवर्ड जेनर। जो भी, लेकिन आपको इतना पता होगा कि जो भी मान लीजिए सही सही कोरोना वायरस का टीका जो भी निकालते हैं, ठीक है, या इस बीमारी का जो दवा निकलता है, तो उनको क्या होगा, नोबेल प्राइज़ दिया जा सकता है या देना भी चाहिए, है ना। देखिए अब कौन खोजते हैं, तो चेचक का टीका एडवर्ड जेनर, याद रखेंगे चेचक का टीका एडवर्ड जेनर, ठीक है। बीसीजी का टीका, बीसीजी का टीका किसके द्वारा बनाया गया? बीसीजी का टीका, ठीक है, बीसीजी का टीका किसके द्वारा बनाया गया? तो याद रखिए यूरिन कामेट के द्वारा। बीसीजी का टीका किसके द्वारा बनाया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, बीसीजी का टीका यूरिन कामेट के द्वारा बनाया गया। तो याद रखेंगे बीसीजी का टीका यूरिन कामेट के द्वारा बनाया गया, ठीक है। हम अभी वाले टीके की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा टीका मतलब कोरोना वायरस का ऐसा टीका जो हंड्रेड परसेंट मतलब सटीक हो कि उसको लेने के बाद फिर वायरस ना हो, ठीक है, उसके लिए बात कर रहे हैं कि, या फिर ऐसा दवा जिससे कभी फिर कोरोना ना हो, ठीक है, ऐसा दवा जो भी बनाएगा उसको ज़रूर नोबेल प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। वैसे तो अभी जानते हैं कि टीका भारत में भी बन चुका है, दूसरे देश में भी बन चुका है, लेकिन ठीक है, ज़रूरी वो तो है आपको लेना, सबको ज़रूरी है, लेकिन एक ऐसा टीका जिससे क्या हो पूरी तरह से कोरोना वायरस का डर जो है वो ख़त्म हो जाए, तो वैसा टीका देखिए कब तक बनता है, है ना। कालाजार बुखार, तो कालाजार बुखार का खोज किसने किया? तो यू एन ब्रह्मचारी ने किया, यू एन ब्रह्मचारी। तो याद रखेंगे कालाजार बुखार का खोज किसने किया? तो यू एन ब्रह्मचारी, ठीक है, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। इसके अलावा हृदय प्रत्यारोपण, हृदय प्रत्यारोपण किसके द्वारा पहली बार किया गया था? तो क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो याद रखेंगे हृदय प्रत्यारोपण किसके द्वारा किया गया था? सबसे पहले क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा किया गया। बैरी बैरी रोग बोलेगा, बैरी बैरी रोग, तो बैरी बैरी रोग के बारे में याद रखेंगे आइजक मैन, बैरी बैरी रोग आइजक मैन, ठीक है। बैरी बैरी रोग के बारे में किसने बताया? तो आइजक मैन ने बताया, ठीक है। तो याद रखिएगा बैरी बैरी रोग आइजक मैन के द्वारा बताया गया, यानी बैरी बैरी रोग का खोज किसने किया? आइजक मैन ने किया। डीडीटी भी पूछता है तो डीडीटी याद रखिएगा, बायोलॉजी से संबंधित जितना इंपॉर्टेंट खोज है वो आपको हम बता दे रहे हैं। डीडीटी, डीडीटी का खोज किसने किया? डॉक्टर पॉल मुलर। तो याद रखेंगे डीडीटी का खोज डॉक्टर पॉल मुलर ने किया। इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है डीडीटी डॉक्टर पॉल मुलर, ठीक है। इसके अलावा पूछ सकता है अल्फा किरण का अल्फा किरण से जो चिकित्सा होता है, अल्ट्रा किरण से, उसके बारे में किसने बताया? पिनमैन ने बताया। और अभी हम लोग पढ़ रहे थे हरगोविंद खुराना, तो जेनेटिक कोड के लिए हरगोविंद खुराना को नोबेल भी मिला है, आप जानते होंगे। तो जेनेटिक कोड, तो जेनेटिक कोड का आविष्कार किसने किया? तो हरगोविंद खुराना ने किया। तो याद रखिएगा हरगोविंद खुराना। और हरगोविंद खुराना को नोबेल कब मिला ये आप कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है, हरगोविंद खुराना। तो याद रखिएगा जेनेटिक कोड के बारे में किसने बताया? तो हरगोविंद खुराना ने जीन का आविष्कार किया, याद रखेंगे। हाइड्रोफोबिया, हाइड्रोफोबिया याद रखिएगा लुइस पाश्चर। क्या हाइड्रोफोबिया? तो हाइड्रोफोबिया का आविष्कार किसने किया? तो याद रखेंगे लुइस पाश्चर, बहुत इंपॉर्टेंट खोज था ये। और पाश्चुरीकरण भी आप जानते हैं कि लुई पाश्चर के द्वारा दिया गया था, है ना। तो लुइस पाश्चर के द्वारा हाइड्रोफोबिया बीमारी के बारे में किसने बताया? हाइड्रोफोबिया का इलाज किसने किया? लुइस पाश्चर ने किया, ठीक है। और इन्हीं सब वैज्ञानिक के वजह से आज हम लोग इतने आराम से रह सकते हैं। जैसे नहीं तो एक समय प्लेग ऐसा बीमारी हुआ करता था कि गांव का गांव प्लेग बीमारी से साफ हो जाता था, ठीक है। लेकिन आज देखिए वो प्लेग से आदमी को डर नहीं लगता है उतना, डर तो हर एक बीमारी से लगता है, लेकिन अब बहुत सारी बीमारी का इलाज है तो हम लोग उसका आराम से इलाज कर सकते हैं, है ना। लेकिन जब इलाज कोई भी चीज़ का नहीं रहता है तो वो बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, जैसे आप अभी देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा पोलियो का टीका तो जॉन ई सॉल्क, तो याद रखेंगे पोलियो का टीका जॉन ई सॉल्क के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। रक्त परिवहन विलियम हार्वे, आप जानते होंगे रक्त परिवहन विलियम हार्वे के द्वारा। बैक्टीरिया ल्यूवेनहॉक आप जानते हैं, बैक्टीरिया ल्यूवेनहॉक। होम्योपैथी चिकित्सा हैनीमैन, ठीक है। Antiseptic surgery Joseph Lister. Chloroform, ये सब आपको पता होगा इसलिए छोड़ दिए। क्लोरोफॉर्म, तो क्लोरोफॉर्म का याद रखिएगा, पूछता है तो जेम्स हैरिसन। क्लोरोफॉर्म का आविष्कार किसने किया? तो जेम्स हैरिसन ने किया। एंटीसेप्टिक सर्जरी याद रखिएगा जोसेफ लिस्टर, जेम्स हैरिसन, ठीक है। क्लोरोफॉर्म जेम्स हैरिसन, ठीक है। होम्योपैथी चिकित्सा हैनीमैन, ठीक है। और बैक्टीरिया बोलेगा तो बैक्टीरिया आपको पता है ल्यूवेनहॉक।
के द्वारा खोजा गया था। पेनिसिलिन अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा बनाया गया, पेनिसिलिन याद रखिएगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा बनाया गया। कुष्ठ रोग का जीवाणु, ये इंपॉर्टेंट है, कुष्ठ रोग का जीवाणु, ठीक है, कुष्ठ रोग का जीवाणु, ठीक है, कुष्ठ रोग का जीवाणु हैंसन जी के द्वारा खोजा गया था, इसलिए इसको हैंसन डिजीज भी कहा जाता है, है ना। कुष्ठ रोग का बीमारी यानी कुष्ठ रोग का जो जीवाणु होता है उसके बारे में किसने बताया? हैंसन ने बताया। तो याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, कुष्ठ रोग के जीवाणु के बारे में किसने बताया? हैंसन ने बताया। कीटाणु सिद्धांत किसने दिया? ठीक है, कीटाणु सिद्धांत किसने दिया? तो लुइस पाश्चर ने दिया। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, कीटाणु सिद्धांत किसने दिया? लुइस पाश्चर ने दिया। सवाल पूछेगा, ये सवाल गारंटी है। तो याद रखिएगा कीटाणु सिद्धांत किसने दिया? लुइस पाश्चर ने कीटाणु सिद्धांत दिया। हाइड्रोफोबिया का हाइड्रोफोबिया जो बीमारी है उसके बारे में किसने बताया? लुइस पाश्चर ने बताया। पाश्चुरीकरण, दूध के पाश्चुरीकरण का सिद्धांत किसने दिया? तो लुइस पाश्चर ने दिया। ठीक है, उत्परिवर्तन का सिद्धांत यहाँ पे ऑप्शन में देखिएगा आप था, उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया? हुगो डी ब्रिज ने दिया, यहाँ पे नहीं है। तो उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया? हुगो डी ब्रिज ने दिया, याद रखिएगा। और विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया? चार्ल्स डार्विन ने दिया, ये आप याद रखिएगा। विकासवाद का सिद्धांत, विकासवाद का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन ने दिया। ठीक है, तो आपसे पूछता है विकासवाद का सिद्धांत, चार्ल्स डार्विन का सिद्धांत कौन सा है? तो विकासवाद का सिद्धांत। ठीक है, यहाँ पे गलती हो गया थोड़ा सा, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। ठीक है, विकासवाद का सिद्धांत लिखिए आप। विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया? चार्ल्स डार्विन ने दिया। ठीक है, तो विकासवाद का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन के द्वारा दिया गया। कोशिका का खोज किसने किया? कमेंट कीजिएगा। कोशिका का खोज किसने किया? कमेंट करेंगे। विकासवाद का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन। ठीक है, तो याद रखेंगे विकासवाद का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन के द्वारा दिया गया। उत्परिवर्तन का सिद्धांत हुगो डी ब्रिज के द्वारा दिया गया। कोशिका के बारे में आप जानते हैं, कोशिका के बारे में सबसे पहले किसने बताया? रॉबर्ट हुक ने बताया। ठीक है, और जीवाणु, जीवाणु के बारे में ल्यूवेन हॉक ने बताया। तो जीवाणु याद रखिएगा ल्यूवेन हॉक, कोशिका रॉबर्ट हुक। मलेरिया पूछता है बहुत ज़्यादा, मलेरिया परजीवी, तो रोनाल्ड रॉस, ये आप याद रखिएगा। मलेरिया, मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण होता है ना, तो मलेरिया परजीवी के बारे में किसने बताया? रोनाल्ड रॉस ने बताया। तो ये इंपॉर्टेंट बनता है, मलेरिया परजीवी रोनाल्ड रॉस। ठीक है, वायरस का खोज किसने किया? तो इवानोवास्की ने किया, आप जानते हैं वायरस का खोज किसने किया? इवानोवास्की ने किया। और पारिस्थितिकी के बारे में किसने बताया? तो रिटर ने बताया पारिस्थितिकी के बारे में। और पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में किसने बताया? तो ए जी टांसले। तो ए जी टांसले ने पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में बताया। और पारिस्थितिकी शब्द किसने दिया? तो रिटर ने पारिस्थितिकी शब्द दिया। इतना सवाल यहाँ से आप याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ से जो होता है बार बार एग्जाम में क्वेश्चन आपका आ सकता है, एक दो सवाल। ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। अगला सवाल, which one of the following part of a pitcher plant is modified into. आपसे पूछ रहा है घटपर्णी, घटपर्णी यानी पिचर प्लांट। ठीक है, तो घटपर्णी पिचर प्लांट का कौन सा भाग जो होता है वो घट के रूप में रूपांतरित हो जाता है? तो बहुत आसान सवाल है। तो पिचर प्लांट का कौन सा भाग जो है एक घट के रूप में रूपांतरित हो जाता है? ठीक है, तो आप जानते हैं पत्ता, पत्ता के पत्ता क्या हो जाता है, एक घट के रूप में रूपांतरित हो जाता है, और उसी में वो क्या करता है, कीड़ा मकोड़ा को पकड़ लेता है, है ना, आप जानते हैं। तो याद रखिएगा घटपर्णी पिचर प्लांट, पिचर प्लांट में घट के रूप में रूपांतरित कौन सा होता है? तो पत्ता होता है, लीफ होता है, याद रखिएगा। आसान सा सवाल है ये।
अगला सवाल देखते हैं। जो भी बच्चे क्लास में लाइव हैं और या बाद में देखेंगे उनसे आग्रह करते हैं आप क्लास को फुल सपोर्ट करें और कोशिश करें कि शेयर करें और क्लास को लाइक ज़रूर करें। अगला सवाल, which one of the following is insectivorous plant. ठीक है, वही सवाल है, उसी को थोड़ा सा चेंज कर दिया है। पूछ रहा है कि इनमें से कौन इंसेक्टिवोरस प्लांट है, यानी कीटहारी पौधा पादप है, यानी कौन सा ऐसा पौधा है जो कीड़ा मकोड़ा को मार के खाता है। ठीक है, कौन सा ऐसा पौधा है जो कीटों का भक्षण करता है। तो आप जानते हैं इसमें आंसर क्या होगा। ठीक है, घटपर्णी। समझ में आया? तो घटपर्णी जो है वो क्या करता है, कीटहारी पादप है, इंसेक्टिवोर प्लांट में आता है घटपर्णी। तो घटपर्णी याद रखेंगे इंसेक्टिवोर्स प्लांट में आता है क्योंकि ये कीड़ा मकोड़ों का भक्षण करता है। और तीन चार आपके लिए होमवर्क रहेगा कि ये जो इंसेक्टिवोर्स प्लांट पढ़ रहे हैं इसका तीन चार एग्जाम्पल आप कम से कम करके कीजिएगा। ठीक है, तीन चार एग्जाम्पल आप इसका होमवर्क रहेगा, कन्वर्ट कमेंट कीजिएगा कि इंसेक्टिवोर्स प्लांट का, ठीक है, एग्जाम्पल कौन कौन सा है। एक तो घटपर्णी हो गया, इसको छोड़ के बाकी आप आंसर कीजिएगा। ठीक है, आसान है तो कमेंट कर दीजिएगा। अगला सवाल, which of the following is an insectivorous plant. ठीक है, इनमें से कौन एक कीटहारी पौधा है या पादप है, तो घटपर्णी होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। जो भी सवाल आपसे पूछा जाता है उम्मीद करेंगे आप उन सवालों के आंसर करेंगे। ठीक है, अगला सवाल, white bud disease in plants due to deficiency of, पौधों में वाइट बड रोग किसकी कमी से होता है। तो कमेंट कीजिएगा पौधों में वाइट बड रोग किसकी कमी से होता है। ठीक है, अच्छा सवाल है, पौधों में वाइट बड रोग किसकी कमी से होता है। ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा, तो पौधों में वाइट बड रोग जो होता है याद रखना है जस्ता की कमी से होता है, जिंक की कमी से होता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा सही आंसर, जिंक की कमी से होता है। तो याद रखेंगे पौधों में वाइट बड रोग जस्ते की कमी से होता है, जिंक की कमी से होता है। अब देखिए यहाँ से और सवाल क्या पूछ सकता है कि कॉपर की कमी से भी कुछ होता होगा, बोरोन की कमी से भी कुछ होता होगा, है ना, ये सब सवाल आपका पूछेगा। तो ध्यान दीजिएगा बोरोन की कमी से कौन कौन सा रोग होता है पहले आपको बताते हैं। ठीक है, तो बोरोन की कमी से याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा, बोरोन की कमी से क्या होता है, फूल गोभी में ब्राउनिंग रोग, ब्राउनिंग रोग होता है। तो फूल गोभी में ब्राउनिंग रोग, ठीक है, फूल गोभी में ब्राउनिंग रोग होता है बोरोन की कमी से। तो ब्राउनिंग लिखा हुआ है तो इसी से समझ में आ जाएगा, ब्राउनिंग रोग बोल रहा है तो बोरोन की कमी से होता होगा। तो फूलगोभी में ब्राउनिंग रोग होता है। कभी कभी ये भी पूछ देता है कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें ब्राउनिंग रोग होता है, तो याद रखना है फूलगोभी, फूलगोभी में ब्राउनिंग रोग होता है, बोरोन की कमी से होता है। ठीक, इसके अलावा आंवले, आंवला जो होता है, ठीक है, याद रखिएगा आंवला, आंवला में क्या होता है, निक्रोसिस बीमारी होता है, आंवला में निक्रोसिस बीमारी होता है। ठीक है, वो किससे होता है, बोरोन की कमी से होता है। ठीक है, याद रखिएगा कमी से। ठीक है, आंवला में निक्रोसिस बीमारी, आंवला में निक्रोसिस बीमारी जो होता है याद रखना वो किसकी कमी से होता है, तो आंवला में निक्रोसिस बीमारी बोरोन की कमी से होता है। ठीक, इसके अलावा एक और है चुकंदर में हार्ट रॉट, चुकंदर में, ठीक है, चुकंदर में हार्ट रॉट बीमारी जो होता है वो किससे होता है, तो बोरोन की कमी से होता है। तो ये तीन चीज़ आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछता है। चुकंदर में हार्ट रॉट बीमारी, ठीक है। तो हार्ट रॉट बीमारी किससे होता है चुकंदर में? तो याद रखिएगा चुकंदर में हार्ट रॉट बीमारी जो होता है ये आपका बोरोन की कमी से होता है। समझ में आया? तो बोरोन की कमी से तीन बीमारी, फूलगोभी में ब्राउनिंग रोग, आंवला में निकोसिस बीमारी, चुकंदर में हार्ट रॉट बीमारी एग्जाम में पूछता है। वैसे तो बहुत सारा बीमारी है लेकिन याद सब तो नहीं कर पाइएगा, जो एग्जाम में पूछता है वही आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये बोरोन का याद रखिएगा। अब देखिए मैग्नीज, मटर में मार्स रोग होता है मैग्नीज से, तो मटर में मार्स रोग बोलेगा, मटर में मार्स रोग हो जाता है, ठीक है। एक मार्स गैस भी होता है, आप जानते हैं मीथेन को मार्स गैस कहा जाता है। मीथेन दलदली ज़मीन से और आपका धान के खेतों से निकलता है, जानते हैं आप। और मीथेन जो होता है वो नेचुरल गैस में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। तो मैग्नीज की कमी से क्या होता है? मटर में मार्स रोग होता है। तो याद रखिएगा मटर में मार्स रोग किसकी कमी से होता है? तो मैग्नीज की कमी से मटर में मार्स रोग होता है। इसके अलावा सलजम में वाटर कोर बीमारी, ठीक है, याद रखिए सलजम में वाटर कोर बीमारी, सलजम में वाटर, आप अच्छे से लिखिएगा, ठीक है, वाटर कोर बीमारी। सलजम में वाटर कोर बीमारी जो होता है ये किससे होता है, किसकी कमी से होता है? तो मैग्नीज की कमी से होता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा मटर में मार्स रोग मैग्नीज की कमी से, सलजम में वाटर कोर बीमारी जो होता है ये भी आपका मैग्नीज की कमी से होता है, ठीक है। और आपसे जस्ता वाला देखिए, यहाँ पे जस्ता लिखा हुआ है तो जस्ता का भी पूछेगा तो कि जिंक की कमी से कौन सा होता है बीमारी? तो एक तो वाइट बर्ड रोग जिंक की कमी से होता है, दूसरा याद रखिएगा जिंक की कमी से क्या होता है, एक तो वाइट बर्ड बर्ड रोग याद रखिएगा जिंक की कमी से होता है, ठीक है, जस्ता की कमी से होता है। और एक याद रखिएगा मक्का में वाइट बर्ड रोग, यहाँ पौधा में लिखा है ना, तो मक्का में वाइट बर्ड रोग पूछ सकता है कि वाइट बर्ड रोग किस में होता है। पौधों में वाइट बर्ड रोग लिखा है तो ऐसे लिख देगा कि मक्का में, ठीक है, आपसे पूछ देगा कि वाइट बर्ड रोग जो है ना वो किस में होता है, तब तो आपको आंसर देना होगा ना कि गेहूँ में होता है या किस में होता है, तो मक्का में होता है। तो याद रखिएगा मक्का में वाइट बर्ड रोग होता है, ठीक है। तो आपसे पूछेगा किस में वाइट बर्ड रोग होता है, तो याद रखिएगा मक्का में वाइट बर्ड रोग होता है जो कि जस्ता की कमी से होता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा इसको कि मक्का में वाइट बर्ड रोग होता है, जस्ता की कमी से होता है। इसके अलावा आम एवं बैगन में लिटिल लीफ बीमारी होता है जस्ता की कमी से। समझ में आया? तो आम एवं बैगन में लिटिल लीफ बीमारी जो होता है वो भी आपका जस्ता की कमी से होता है, ये भी आप याद रखिएगा। अब तांबा की कमी से भी कुछ बीमारी होता है, नीचे थोड़ा लिखते हैं, यहाँ पे जगह नहीं बन रहा है तो दिक्कत हो रहा है। तांबा की कमी से क्या होता है, यहाँ से याद रखना है, इसमें बहुत सारा है। तांबा की कमी से नींबू में डायबैक रोग जो होता है, याद रखिएगा नींबू में डायबैक रोग, तो आपसे पूछता है इनमें से किस में डायबैक रोग होता है, तो नींबू में डायबैक रोग जो होता है वो तांबा की कमी से होता है। समझ में आया? तो नींबू में डायबैक रोग जो होता है वो तांबा की कमी से होता है। तो पहला तो ये याद रखिएगा नींबू में डायबैक रोग तांबा की कमी से होता है, पहला। दूसरा, नींबू में लिटिल लीफ बीमारी, अभी हम लोग पढ़े थे कि आम और बैगन में लिटिल लीफ बीमारी किससे होता है, जस्ता से होता है। लेकिन अगर आपसे पूछ देगा फिर नींबू में लिटिल लीफ बीमारी, ठीक है, तो नींबू में लिटिल लीफ बीमारी किससे होता है, तो याद रखिएगा नींबू में लिटिल लीफ बीमारी जो है वो आपका तांबा की कमी से होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा नींबू में लिटिल लीफ बीमारी तांबा की कमी से, नींबू में डायबैक बीमारी तांबा की कमी से होता है, ठीक है, याद रखिएगा।
इसके अलावा आपसे कुछ और सवाल पूछ सकता है, आलू का ब्लैक ब्लैक हार्ट रोग इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए ये सब सवाल, और थोड़ा टफ होता है तो एग्जाम में पूछेगा तो हो सकता है दिक्कत हो जाएगा अगर आप नहीं पढ़िएगा तो। आलू का ब्लैक हार्ट रोग, तो आलू का ब्लैक हार्ट रोग किससे होता है? तो याद रखिएगा आलू का ब्लैक हार्ट रोग ऑक्सीजन की कमी से होता है। तो आपसे पूछता है कि इनमें से कौन सा बीमारी ऑक्सीजन की कमी से होता है, तो आलू का ब्लैक हार्ट रोग जो होता है ऑक्सीजन की कमी से होता है, याद रखिएगा ऑक्सीजन की कमी से आलू का ब्लैक हार्ट रोग होता है। ठीक है, समझ में आया। लीची, लीची में पत्ती जलना पोटेशियम की कमी से होता है, ठीक है, ये भी याद रख लीजिएगा। और आप जानते हैं कि वायरस के कारण भी कुछ बीमारी होता है, ठीक है, ये देख लेते हैं। ये तो आपको समझ में आ गया कि जो तत्व है, तत्व की कमी से भी पौधे में बीमारी होता है, जैसे जस्ता, तांबा, बोरोन, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम, मैग्नीज, ठीक है, पोटेशियम, इन सब की कमी से पौधों में अलग अलग प्रकार की बीमारी हो सकते हैं। ठीक है, तो तत्व के कारण भी बीमारी होता है, इसके अलावा वायरस के कारण भी बीमारी होता है, बैक्टीरिया के कारण भी बीमारी होता है, ठीक है, और फंजाई के कारण भी बीमारी होता है, आप जानते हैं। तो पूछ सकता है कभी-कभी कि वायरल के कारण, वायरस के कारण कौन-कौन सा बीमारी होता है, है ना, तो ये ध्यान दीजिएगा, ये भी बहुत पूछता है। तो आप जानते हैं कि तंबाकू का मोज़ेक वायरस, आपसे पूछता है मोज़ेक वायरस किस में होता है, तो तंबाकू में मोज़ेक वायरस होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा तंबाकू का मोज़ेक वायरस। आपसे पूछेगा तो, इनमें से मोज़ेक वायरस किसमें, मोज़ेक रोग किसमें होता है, तो याद रखिएगा तंबाकू में मोज़ेक रोग होता है। अब ये मोज़ेक रोग होता क्या है, तो इसमें पत्ती सिकुड़ जाता है और छोटा हो जाता है, समझ में आया। और इस रोग का वायरस कौन सा होता है, तो टोबैको मोज़ेक वायरस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें कौन सा वायरस होगा, तो आपसे पूछेगा तंबाकू में कौन सा वायरस होता है, तो टी एम वी वायरस होता है, यानी टी एम वी होता है टोबैको मोज़ेक वायरस, समझ में आया, ये आप याद रखिएगा। तो वायरस के कारण क्या होता है, तंबाकू में मोज़ेक बीमारी होता है, पहला। दूसरा होगा पोटैटो मोज़ेक, आलू में भी मोज़ेक बीमारी हो जाता है, पोटैटो मोज़ेक, ठीक है। पोटैटो मोज़ेक क्या होगा, इसमें भी याद रखना है, इसमें क्या होता है, पत्ती जो होता है वो चितकबरापन आ जाता है पत्ती में और उसमें बौनापन हो जाता है, तो पोटैटो मोज़ेक वायरस ये भी वायरस के कारण होता है, याद रखिएगा। इसके अलावा, इसके अलावा एक पूछता है बंकी टॉप ऑफ बनाना किसके कारण होता है, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है। बंकी टॉप ऑफ बनाना रोग जो होगा किससे होगा, तो वायरस से होगा, याद रखिएगा बंकी टॉप ऑफ बनाना, ठीक है। बंकी टॉप ऑफ बनाना जो बीमारी है वो किससे होता है, तो वायरस से होता है, यानी ये बनाना में एक प्रकार का बीमारी होता है, केला में एक प्रकार का बीमारी होता है, बंकी टॉप ऑफ बनाना नाम है, और ये होता किससे, वायरस से होता है, तो याद रखिएगा बंकी टॉप ऑफ बनाना वायरस से होता है, ठीक है, किससे होता है, वायरस से होता है, ठीक है। इतना सवाल वायरस वाला याद रख लीजिएगा जो एग्जाम में पूछेगा। अब बैक्टीरिया से कौन कौन सा होता है, तो एक तो पूछता है आलू का सैथिल रोग, आलू का सैथिल रोग या फिर विल्ट डिजीज़ कहा जाता है, याद रखिएगा विल्ट डिजीज़, ठीक है, wilt disease of potato, wilt disease of potato जो होता है ये पूछता है कि आलू का शिथिल रोग, या याद रखिएगा आलू का शिथिल रोग या फिर विल्ट डिजीज़ ऑफ पोटैटो जो होता है ये किससे होता है, तो बैक्टीरिया द्वारा होता है, ठीक है, पूछेगा तो याद रखिएगा बैक्टीरिया द्वारा होता है। ये सब सवाल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा बैक्टीरिया से होता है विल्ट डिजीज ऑफ पोटैटो यानी आलू का शिथिल रोग। इसको क्या कहा जाता है पता है, इसको रिंग रोग के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या होता है, याद रखना है कि जाइलम पर भूरा रंग बन जाता है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा कि आलू का सैथिल रोग, आलू का सैथिल रोग किससे होता है? तो जीवाणु से होता है, बैक्टीरिया से होता है, ठीक है। इसके अलावा धान का अंगमारी रोग आप सुने होंगे, बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ राइस, धान का अंगमारी रोग किससे होता है? तो बैक्टीरिया से होता है। याद रखिएगा धान का अंगमारी रोग, ठीक है, धान का अंगमारी रोग किससे होता है? तो याद रखिएगा धान का अंगमारी रोग जीवाणु से होता है, बैक्टीरिया से होता है, ठीक है। तो जनरली ये याद रखिएगा, आप ये भी पूछ सकता है कि कौन सा जीवाणु से होता है, तो थोड़ा सा टफ हो जाएगा। तो जेंथोमोनास ओराइजी नामक जीवाणु से होता है। अगर पूछेगा धान का अंगमारी रोग किससे होता है, बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ राइस किससे होता है, तो याद रखिएगा जेंथोमोनास ओराइजी नामक जीवाणु से होता है, ठीक है। लेकिन समझ में आया, पूछ भी सकता है। इसके अलावा पूछ सकता है गेहूं का टुंडू रोग किससे होता है, तो गेहूं का टुंडू रोग बैक्टीरिया से होता है, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। तो ये सब सवाल थोड़ा सा टफ होता है, तो इसलिए ये सब सवाल को बीच बीच में लेते रहेंगे ताकि आप आसानी से याद कर सकें, ठीक है। एक दिन में याद होने वाला नहीं है। अगला सवाल, from where the beta carotene gene come in golden rice. आपसे पूछ रहा है सुनहरे चावल में बीटा कैरोटीन जीन कहाँ से आता है, तो कमेंट कीजिएगा from where the beta carotene in golden rice, सुनहरे चावल में बीटा कैरोटीन जीन कहाँ से आता है, ठीक है। तो याद रखना है सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी डैफोडिल। याद रखेंगे सुनहरे चावल में बीटा कैरोटीन जीन जो होता है वो डैफोडिल से आता है। कहाँ से आता है? डैफोडिल से आता है, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए इसका आंसर तो आप ऐसे ही कर सकते थे, यहाँ गाजर लिखा है। अब चावल में बीटा कैरोटीन गाजर से क्यों आएगा, चुकंदर से क्यों आएगा, पपीता से क्यों आएगा, समझ में आया? तो आंसर क्या होगा, डैफोडिल, ठीक है। तो याद रखिएगा कभी-कभी क्या होता है ऑप्शन से ही आपको आंसर पता चल जाता है, अगर आप नहीं भी जानते हैं तो ऑप्शन एलिमिनेट कीजिएगा, आपका वो सवाल बन सकता है, ठीक है। तो सुनहरे चावल में बीटा कैरोटीन जीन कहाँ से आता है, तो डैफोडिल से आता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल, अफीम का वानस्पतिक नाम क्या है? What is the botanical name of opium, यानी अफीम का वानस्पतिक नाम क्या है, ये आपसे पूछ रहा है। तो कमेंट कीजिएगा अफीम का वानस्पतिक नाम क्या है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, अफीम का वानस्पतिक नाम क्या है? तो याद रखेंगे अफीम का वानस्पतिक नाम होता है, बॉटनिकल नेम जो है वो है पेपावर, पेपावर सोमनीफेरम। याद रखेंगे अफीम का वानस्पतिक नाम है पेपावर सोमनीफेरम, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा इसको कि अफीम का वानस्पतिक नाम क्या है, पेपावर सोमनीफेरम, ठीक है। इसके अलावा और जो सवाल आपको लिखा रहे हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछ सकता है कि अफीम जो है, ठीक है, एक तो ये याद रखिएगा अफीम का वानस्पतिक नाम पोपावर सोमनीफेरम। दूसरा क्या पूछ सकता है, याद रखिएगा, आपसे पूछ देगा अफीम पोस्ता से क्या प्राप्त होता है? तो हेरोइन, या फिर ऐसे बोलेगा हेरोइन किससे प्राप्त होता है, ठीक है। हेरोइन जो है वो किससे प्राप्त होता है? तो ये पोस्ता से प्राप्त होता है। सब समझ में आया? तो ये सवाल देगा कि अफीम किससे प्राप्त होता है, तो अफीम के मतलब हेरोइन किससे प्राप्त होता है, तो अफीम के पोस्ता से प्राप्त होता है, ठीक है। ये लिख लीजिएगा, अफीम के पोस्ता से प्राप्त होता है हेरोइन, ठीक है। तो याद रखेंगे हेरोइन किससे प्राप्त होता है, अफीम के पोस्ता से प्राप्त होता है, ठीक। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, मसाला पूछ सकता है, जैसे कि आप जानते हैं लौंग है ना, लौंग, तो पूछेगा लौंग किससे प्राप्त होता है, लौंग जो होता है लौंग किससे प्राप्त होता है, बहुत पूछता है एग्जाम में, ठीक है, और बच्चे नहीं बना पाते हैं। तो लौंग पूछ देगा लौंग किससे प्राप्त होता है, तो फूल की कली से प्राप्त होता है। तो याद रखिएगा लौंग किससे प्राप्त होता है, फूल की कली से प्राप्त होता है, ठीक है। तो लौंग किससे प्राप्त होता है, तो फूल की कली से प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे लौंग फूल की कली से प्राप्त होता है, ठीक है, समझ में आया, लौंग फूल की कली से प्राप्त होता है। और अफीम जो है वो याद रखना है, मतलब हेरोइन जो है अफीम पोस्ता से प्राप्त होता है, ये आप याद रखेंगे। केसर मसाला, केसर के का खेती सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो जम्मू कश्मीर में होता है। एकमात्र राज्य जम्मू कश्मीर है जहाँ पे केसर का उत्पादन होता है। तो केसर अगर पूछेगा कहाँ पे होता है प्रोडक्शन, जम्मू और कश्मीर में होता है, ठीक है। तो केसर जो है वो कहाँ से प्राप्त होता है, यानी केसर यानी सैफरॉन, ठीक है। तो सैफरॉन जो है उसका खेती कहाँ पे होता है, सैफरॉन स्पाइस का, तो याद रखिएगा जम्मू कश्मीर में होता है, कैफरॉन मसाला, सैफरॉन मसाला का, ठीक है। अब ये बोलेगा कि केसर कहाँ से, पौधे के किस भाग से मिलता है, तो याद रखिएगा स्टिग्मा से मिलता है। यानी सैफरॉन जो होता है, केसर मसाला जो होता है वो पौधों के वर्तिकाग्र यानी स्टिग्मा से बनता है। तो वर्तिकाग्र लिखेंगे तो वर-, वर्तिकाग्र आपको समझ में आएगा नहीं क्योंकि हिंदी बहुत टफ होता है इसका, है ना, बायोलॉजी का। तो वर्तिकाग्र या स्टिग्मा से याद रखिएगा, वर्तिकाग्र या स्टिग्मा से, ठीक है। तो याद रखिएगा वर्तिकाग्र या स्टिग्मा से केसर प्राप्त होता है, समझ में आया। तो पूछेगा एग्जाम में कि केसर सबसे अधिक कहाँ मिलता है, जम्मू और कश्मीर में, और केसर पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है, तो केसर पौधे के वर्तिकाग्र या फिर स्टिग्मा से प्राप्त होता है, ठीक है, समझ में आया, इतना याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। वैसे तो बहुत सारा सवाल है लेकिन आपको बता ही चुके हैं शुरू में कि चाय में क्या होता है, कॉफ़ी में क्या होता है, ये सब भी पूछ देता है कभी-कभी, है ना, तो याद रखिएगा। To study meiosis in plants the best part would be, पूछ रहा है पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे अच्छा भाग कौन सा होता है, ठीक है। तो कमेंट कीजिएगा, पौधों में मियोसिस के बारे में जानने के लिए पौधे का कौन सा ऐसा भाग है जो सबसे अच्छा होता है, सबसे उपयुक्त होता है, ठीक है। तो कमेंट कीजिएगा, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त भाग कौन सा होता है, तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी परागकोश। याद रखेंगे अगर हमको पौधों में मियोसिस के बारे में जानना है, अर्धसूत्री विभाजन के बारे में जानना है, तो सबसे अच्छा जो भाग होगा पौधे का वो सबसे उपयुक्त भाग कौन सा होता है, तो एंथर होता है, परागकोश होता है, ये आप याद रखिएगा, एंथर परागकोश, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
अगला सवाल है, doors made of wood swell up during rainy season due to. वर्षा ऋतु में लकड़ी से बने दरवाजे के फूलने का कारण क्या है? वर्षा ऋतु में लकड़ी से बना जो दरवाज़ा होता है वो फूल जाता है, क्यों फूल जाता है? ठीक है, तो आंसर क्या होगा? अब वाष्पोत्सर्जन तो हो नहीं सकता है, पानी को अंदर सोख लेगा तब तो फूल जाएगा, तो आंसर क्या होगा? अंतःशोषण। मतलब ये सब सवाल याद रखने का नहीं, आप समझ सकते हैं कि पानी को अगर लकड़ी सोखेगा तो लकड़ी क्या होगा? फूलेगा। तो सही आंसर क्या होगा? ठीक है, अंतःशोषण, वाष्पोत्सर्जन, बहिःपरासरण, ये सब तो हो नहीं सकता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। आसान सवाल था, अगर किसी सवाल में प्रॉब्लम होगा तो आप ऑफलाइन कमेंट कीजिएगा। ठीक है, अगला सवाल, the pigment that protects plants from damage by UV radiation is. पौधे को पराबैंगनी विकिरण से होने वाले हानि से बचाने वाला वर्णक कौन सा है? यानी कौन सा ऐसा वर्णक है, कौन सा ऐसा पिगमेंट है जो कि पौधे को अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से बचाने का काम करता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, तो इसका आंसर क्या होगा कमेंट कीजिएगा। तो याद रखेंगे पौधे को अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से बचाने वाला जो वर्णक होता है उसका नाम क्या होता है? कैरो-, कैरोटीनाइड। याद रखेंगे पौधे में कैरोटीनाइड नामक वर्णक पाया जाता है जो पौधे को अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट रेज से होने वाले नुकसान से बचाता है। समझ में आया? तो कैरोटीनाइड वर्णक जो है वो पौधों को अल्ट्रावायलेट रेज से बचाता है। अगला सवाल, nitrogen fix, fixing bacteria mix combination with cells of the roots of. Nitrogen स्थिरीकरण जीवाणु किस पौधे की जड़ के साथ संयोजन करता है? आपसे पूछ रहा है नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो होता है वो कौन से पौधे के जड़ों में पाया जाता है, ऐसा आपसे पूछ रहा है। ठीक है, तो कमेंट कीजिए नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले जीवाणु जो होते हैं, बैक्टीरिया जो होते हैं, वो किस प्रकार के पौधे के जड़ों में पाए जाते हैं। ठीक है, तो आप सभी जानते हैं आंसर क्या होगा, दाल। दाल के जड़ में यानी पल्सेस के जड़ में क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्सेस करने, फिक्सेशन करने वाले जीवाणु होते हैं, है ना। तो याद रखिएगा कि नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले जीवाणु जो होते हैं वो नाइट, वो याद रखना है कि दाल के जड़ों में, दाल के पौधे के जड़ों में होते हैं। ठीक है, अब ये होता क्या है, सबसे पहले तो बैक्टीरिया होता क्या है, तो आप जानते हैं बैक्टीरिया के बारे में बताया किसने, एंटोनियो वॉन ल्यूवेनहॉक ने बैक्टीरिया के बारे में बताया। जीवाणु विज्ञान का पता, पिता किसे कहा जाता है, तो याद रखेंगे एंटोनियो वॉन ल्यूवेनहॉक को जीवाणु विज्ञान का पिता कहा जाता है। ठीक है, ये आप जानते होंगे। इसके अलावा आप जानते हैं कि लुइस पास्चर ने रेबीज़ का टीका और दूध के पाश्चुरीकरण का खोज किया। अब आपसे पूछ सकता है बैक्टीरिया कितने प्रकार का होता है, जीवाणु कितने प्रकार का होता है, तो जीवाणु भी बहुत प्रकार का होता है। एक तो होता है बैसिलस। बैसिलस क्या होता है, छड़नुमा। पूछता है एग्जाम में, इसलिए ध्यान से दीजिए। देखिए बैसिलस जीवाणु, बैसिलस जीवाणु क्या होता है, छड़नुमा। तो आपसे पूछेगा जो छड़नुमा जीवाणु होता है उसको क्या कहा जाता है, तो बैसिलस जीवाणु जो होता है वो छड़नुमा होता है, पहला। ठीक है, दूसरा जीवाणु का प्रकार क्या हुआ, याद रखिएगा गोलाकार और कोकस। कोकस जीवाणु होता है। तो पूछेगा कोकस जीवाणु कैसा होता है, गोलाकार। आपसे पूछेगा गोलाकार बैक्टीरिया को क्या कहा जाता है, तो याद रखिएगा गोलाकार जीवाणु को कोकस जीवाणु कहा जाता है। समझ में आया? तो गोलाकार जीवाणु को क्या कहा जाता है, कोकस कहा जाता है। अब तीसरा पूछ सकता है कि कोमा शेप्ड जीवाणु क्या होता है, तो ये तो आसान है कि अंग्रेजी में कोमा के आकार का होता है कोमा शेप्ड जीवाणु, तो ये आसान है, याद रखिएगा। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है जीवाणु, कुछ जीवाणु ऐसा होता है स्क्रू के आकार का होता है, स्प्रिंग के आकार का होता है, उसको क्या कहा जाता है? तो सर्पिलाकार कहा जाता है, ठीक है। याद रखिएगा जो सर्पिलाकार जीवाणु होता है वो स्प्रिंग या स्क्रू के आकार का होता है, तो ये याद रखिएगा आप। इसके अलावा आपसे सवाल पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा, एजोटोबैक्टर, आप नाम बहुत सुने होंगे, एजोटोबैक्टर, याद रखिएगा एजोटोबैक्टर जो होता है, ठीक है, एजोटोबैक्टर जीवाणु जो होता है, क्लोस्ट्रीडियम जीवाणु जो होता है, ठीक है, ये दोनों याद रखिएगा, नाम एग्जाम में पूछ सकता है। तो एजोटोबैक्टर और क्लोस्ट्रीडियम ये दोनों जीवाणु है, ये दोनों क्या है? तो जीवाणु है, याद रखेंगे। एजोटोबैक्टर और क्लोस, क्लोस्ट्रीडियम जीवाणु मिट्टी में निवास करता है, स्वतंत्र रूप से मिट्टी में निवास करता है और नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो याद रखेंगे नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु का एग्जाम्पल क्या होगा? एजोटोबैक्टर और क्लोस्ट्रीडियम। समझ में आया? ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा और नाइट्रोजन स्थिरीकरण कौन कौन करता है? तो एक तो बैक्टीरिया तो करता ही है नाइट्रोजन स्थिरीकरण, साथ साथ याद रखिएगा एनाबीना, एनाबीना आप पढ़े होंगे, एनाबीना, तो याद रखिएगा एनाबीना, एनाबीना और नॉस्टॉक, एनाबीना और नॉस्टॉक ये भी नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। तो याद रखिएगा एनाबीना और नॉस्टॉक नामक साइनोबैक्टीरिया, ये क्या है? साइनोबैक्टीरिया है, ठीक है, याद रखिएगा एनाबीना और नॉस्टॉक नामक साइनोबैक्टीरिया वायुमंडल से नाइट्रोजन लेते हैं और नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। समझ में आया? तो याद रखिएगा एनाबीना और नॉस्टॉक नामक साइनोबैक्टीरिया वायुमंडल की नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे राइबोजियम के बारे में आप जानते होंगे कि राइबोजियम जीवाणु जो होता है वो मटर कुल के पौधों की जड़ों में पाया जाता है, ठीक है, लेग्यू-, लेग्यूमिनस पौधों की जड़ों में पाया जाता है और वायुमंडल में उपस्थित नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। तो याद रखिएगा राइबोजियम, राइबोजियम याद रखिएगा। तो ये सब याद रखना चाहिए आपको, एग्जाम्पल में पूछ सकता है, नाम, नाम पूछ सकता है, जैसे राइबोजियम बैक्टीरिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण करेगा, एनाबीना नॉस्टॉक साइनोबैक्टीरिया है जो कि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करेगा, एजोटोबैक्टर, इसके अलावा क्लोस्ट्रीडियम, ठीक है, इसके अलावा एजोस्पाइरियम, ये सब जीवाणु जो होता है मिट्टी में पाया जाता है और नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। समझ में आया? तो आंसर क्या होगा? दाल, ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? पल्सेस, दाल। तो याद रखेंगे नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जीवाणु किस प्रकार के पौधे की जड़ों में होता है? तो दाल जो है उसके जड़ में होता है, यानी लेगुमिनस प्लांट जितना भी होगा उसके जड़ में पाया जाएगा, मटर कुल का जो भी पौधा होता है उसके जड़ों में पाया जाता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा, अच्छा सवाल था। अगला सवाल देखते हैं, Which one of the following is the well known example of bio indicator of air pollution. इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसको वायु प्रदूषक के जैविक सूचक का प्रसिद्ध उदाहरण माना जाता है? मतलब कौन सा ऐसा चीज़ है जो वायु प्रदूषक इंडिकेटर के रूप में काम करता है, यानी एयर पोल्यूशन इंडिकेटर के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो कमेंट कीजिएगा, एयर पोल्यूशन इंडिकेटर के रूप में किसका उपयोग किया जाता है। तो जो भी बच्चे क्लास में लाइव हैं और अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं, शेयर नहीं किए हैं, उनसे आग्रह करेंगे प्लीज़ आप क्लास को सपोर्ट करें, लाइक करें और शेयर करने का कष्ट करें। वायु प्रदूषक के जैविक सूचक का प्रसिद्ध उदाहरण कौन है? तो लाइकेन। आप जानते हैं लाइकेन जो होता है मेनली लाइकेन बनता किससे है, तो याद रखेंगे लाइकेन जो होता है वो कवक और शैवाल का परस्पर सिम्बायोटिक सहजीवी होता है। समझ में आया ये चीज़। और सबसे पहले लाइकेन होता क्या है, तो लाइकेन थैलोफाइटा प्रकार का एक वनस्पति है जो कवक और शैवाल को मिलाकर बनता है। यानी लाइकेन बनता कैसे है, तो कवक यानी फंजाई, तो यानी याद रखेंगे फंजाई यानी कवक, तो कवक प्लस एल्गी यानी फंजाई प्लस एल्गी यानी कवक प्लस शैवाल जब मिलेगा तो क्या बनेगा, तो याद रखेंगे लाइकेन बनेगा। तो एग्जाम में पूछता है कि कवक यानी फंजाई और शैवाल मिलकर क्या बनता है, तो याद रखिएगा कि फंजाई और एल्गी मिलकर लाइकेन्स का निर्माण करता है और लाइकेन थैलोफाइटा समूह में आता है। समझ में आया? तो लाइकेन समझ में आया कि लाइकेन बनेगा कैसे, तो फंजाई और एल्गी मिलकर लाइकेन बनाता है। अब लाइकेन में याद रखिएगा कि कवक और शैवाल मिलकर किस प्रकार का रिलेशन दिखाता है, तो सिम्बायोटिक रिलेशन दिखाता है। अब सिम्बायोटिक होता क्या है, ये भी एग्जाम में पूछता है ना कि कवक इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो सिम्बायोटिक यानी सहजीवी रिलेशन दिखाता है, तो सिम्बायोटिक मतलब सहजीवी, तो सहजीवी संबंध बताता है कौन, सहजीवी संबंध दिखाता है लाइकेन। ठीक है, समझ में आया। अब सहजीवी संबंध होता क्या है, तो याद रखिएगा कि लाइकेन में कवक और शैवाल सिम्बायोटिक सहजीवी संबंध दिखाता है। अब सहजीवी मतलब एक क्या करता है, खाना बनाता है और दूसरा क्या करता है, कुछ और काम करता होगा। एक भोजन ला के देता होगा, दूसरा खाना बनाना बनाता होगा, यानी दोनों मिलके काम करता है। यानी समझ में आ रहा है, लाइकेंस जो होता है, ध्यान दीजिएगा फिर से, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो फिर से देखिएगा, लाइकेन जो होता है वो कवक और शैवाल से मिलके बनता है, तो कवक प्लस शैवाल मिलके बनता है। ठीक है, तो कवक और शैवाल मिलके लाइकेन बनता है। अब ये दोनों क्या करता है, सहजीवी संबंध दिखाता है। इसका मतलब एक क्या करता होगा, भोजन लाता होगा और दूसरा भोजन बनाता होगा। तो इसमें से आप जानते हैं कि जो शैवाल होता है, एल्गी होता है, कल हम लोग पढ़े ना कि एल्गी जो होता है, या आज भी बताएं आपको कि एल्गी में क्या होता है, क्लोरोफिल पाया जाता है। तो जिसमें क्लोरोफिल पाया जाएगा वो खुद से खाना बनाएगा, यानी खाना बनाने का काम कौन करता है, शैवाल करता है। समझ में आ रहा है, यानी शैवाल क्या करेगा, ये खाना बनाएगा। समझ में आया, शैवाल खाना बनाता है। क्यों क्यों बनाता है, क्योंकि शैवाल में क्या होता है, क्लोरोफिल पाया जाता है। समझ में आया, तो शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है, इसलिए शैवाल खाना बनाने का काम करता है। जबकि कवक क्या करता है, तो कवक खाना जुगाड़ करेगा, यानी खाना का जुगाड़ करेगा। खाना मतलब कि जल, खनिज लवण, विटामिन, ये सब लाएगा। समझ में आया, तो अरेंज करने का काम कौन करेगा, तो कवक करेगा, क्योंकि कवक में तो क्लोरोफिल होता नहीं है, तो कवक में क्लोरोफिल होगा नहीं तो ये तो खुद से खाना बना नहीं पाएगा। समझ में आया, तो याद रखेंगे कवक जो है जल, खनिज लवण, विटामिन आदि शैवाल को देता है और शैवाल फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया द्वारा कार्बोहाइड्रेट का निर्माण कर कवक को देता है। समझ में आया, यानी ये क्या करेगा, सामान लाएगा, खाना बनाने का सामान लाएगा। समझ में आ रहा है, खाना बनाने का सामान लाएगा यानी इकट्ठा करेगा। समझ में आ रहा है, घरेलू भाषा में लिख दिए कि खाना बनाने का सामान कौन लाता है, कवक लाता है, और खाना बनाएगा कौन, शैवाल बनाता है। समझ में आया। दो दोस्त है, मान लीजिए दो दोस्त है ए और बी, ठीक है, कवक और शैवाल दो दोस्त है। कवक को खाना बनाने नहीं आता है क्योंकि उसके पास क्लोरोफिल नहीं है, शैवाल को खाना बनाने आता है क्योंकि उसके पास क्लोरोफिल है। तो कवक क्या करेगा, मार्केट जाएगा और मार्केट से खाना बनाने के लिए जो भी सामान लगेगा उसको लेके आता है, ठीक है। और शैवाल क्या करता है, खाना बनाता है, फिर दोनों मिलजुल के खाता है। और इसी प्रक्रिया को सिम्बायोटिक या फिर सहजीवी कहा जाता है। तो बहुत अच्छा सवाल है और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। लाइकेन जो होता है वो कवक और शैवाल का सहजीवी यानी सिम्बायोटिक सिम्बॉल को दिखाता है, ठीक है। इसके अलावा हेलोटिज्म भी पूछता है, हेलोटिज्म क्या होता है, तो याद रखिएगा हेलोटिज्म के बारे में पूछता है सवाल, हेलोटिज्म क्या होता है। तो याद रखिएगा कि कवक तथा शैवाल के बीच में इस तरह के जो सहजीवी संबंध होते हैं उसको हेलोटिज्म कहा जाता है। तो आपसे पूछेगा कौन सा ऐसा जीव है, दो जीव है जिसके बीच में हेलोटिज्म पाया जाता है, तो कवक और शैवाल के बीच में हेलोटिज्म पाया जाता है। समझ में आया, कवक और शैवाल के बीच में हेलोटिज्म पाया जाता है, ठीक है। तो कवक और शैवाल के बीच में सहजीवी संबंध होता है जिसको हेलोटिज्म कहा जाता है। समझ में आया। तो कवक और शैवाल के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशन होता है जिसको हेलोटिज्म कहा जाता है, ठीक है। और लाइकेन क्या होता है, आप जानते हैं वायु प्रदूषक इंडिकेटर के रूप में यानी एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में लाइकेन यूज़ किया जाता है। कैसे यूज़ किया जाता है, तो एयर पॉल्यूशन, ठीक है, एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर। तो याद रखिएगा लाइकेन जो होता है एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में काम करता है। इसका मतलब जहाँ पे एयर पॉल्यूशन ज़्यादा होगा वहाँ पे लाइकेन नहीं होगा, मतलब जहाँ पे वायु प्रदूषण होगा, बहुत ज़्यादा एयर पॉल्यूशन होगा, वहाँ पे लाइकेन नहीं पाया जाता है। ये आप याद रखिएगा। आपसे पूछेगा कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है वहाँ पे क्या नहीं पाया जाता है, तो लाइकेन नहीं पाया जाता है, पहला। इसके अलावा आप जानते हैं लाइकेन से लिटमस मिलता है, लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है, जानते होंगे आप लोग। तो याद रखिएगा लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है। तो आपसे पूछेगा कौन सा ऐसा लाइकेन है जिसमें लिटमस प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये भी पूछ सकता है ना कि कौन सा ऐसा लाइकेन है जिससे लिटमस प्राप्त होता है, तो याद रखिएगा रोसेला, रोसेला लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, रोसेला लाइकेन, ठीक है, इंग्लिश में लिख देते हैं, रोसेला लाइकेन से, ठीक है, क्या होता है, लिटमस प्राप्त होता है। समझ में आया। तो याद रखिएगा रोसेला नामक लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है। और भी लिटमस का, लिटमस का तो आप यूज़ जानते ही हैं, साथ में लाइकेंस का भी बहुत सारा यूज़ होता है। तो याद रखिएगा लाइकेन एयर पोल्यूशन इंडिकेटर के रूप में काम करता है और लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है, रोसेला लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है, ठीक है। तो आज इतना ही सवाल था। तो उम्मीद करेंगे आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा। तो आप क्लास को सपोर्ट करेंगे और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे जब भी आपके पास समय रहेगा आप क्लास को कम से कम एक दो बार ज़रूर शेयर करें, ठीक है, और लाइक ज़रूर करें। इसके अलावा जो भी बच्चे क्लास में नए हैं उनसे आग्रह करेंगे आप क्लास में रेगुलर रहें और BSA Tricky Classes को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ आप सभी से तहे दिल से धन्यवाद।